नमस्कार दोस्तों, मैं जीत आप सबका unacademy ssc live में वेलकम करता हूं। कैसे हैं आप लोग और कैसी चली आप लोगों की पढ़ाई? Welcome to all of you, welcome to all of you. आप सबको जैसा कि पता है कि हमारे टॉप एजुकेटर आपके लिए लेकर आते हैं टॉप बैच, और हमारे जो नए बैच आ रहे हैं आपके लिए सेवनटीन्थ मार्च से आ रहे हैं। तो यदि अभी तक आपने unacademy ज्वाइन नहीं किया है तो आप unacademy ज्वाइन कर लें, जुड़े हमारे साथ और अपनी तैयारी को बनाएं बेहद आसान। यदि हम बात करें कि हमारे बेस्ट प्लेटफॉर्म पे आपको थर्टी प्लस बैच हर वीक प्रोवाइड की जाते हैं, थ्री हंड्रेड क्लासेज आपको प्रोवाइड की जाती हैं, सेवेंटी प्लस एजुकेटर आपको पढ़ा रहे होते हैं, साथ ही साथ फोर्टी थाउजेंड आवर का रिकॉर्डेड कंटेंट भी आपके लिए अवेलेबल होता है। तो आप हमारे साथ जुड़ें और अपनी तैयारी को इन सारी चीज़ों के साथ आसान बनाएं। और साथ ही साथ हम आपको प्रोवाइड करते हैं ट्वेंटी के प्रैक्टिस क्वेश्चंस, मतलब कि बीस हज़ार क्वेश्चन प्रैक्टिस के लिए आपको अवेलेबल करते हैं। यदि हम बात करें, हम अपने इस प्लेटफॉर्म पे आपके लिए लेकर आ रहे हैं CET Brahmastra Batch, जो कि सेवनटीन्थ मतलब आज से स्टार्ट हो रहा है। तो आप इस बैच को इनरोल कर लें। ये बैच आपका सेवनटीन्थ मार्च से स्टार्ट हो रहा है, मतलब आज के दिन से स्टार्ट हो रहा है। आप इस बैच को इनरोल करके पूरा इसमें फुल सिलेबस कवर किया जाएगा CET का। साथ ही साथ टॉप एजुकेटर आपको पढ़ा रहे होंगे, पीडीएफ मटेरियल मिलेगा, अनलिमिटेड एक्सेस होंगी, वीकली क्विज भी मिलेंगी, ताकि आप अपनी तैयारी को जांच भी सकते हैं। तो ये सारी चीजें हमारे आपको इस बैच में भी प्रोवाइड कर रहे हैं। साथ ही साथ एग्जाम क्रैकर बैच एक हमारा आपके लिए स्पेशल बैच है, आप इसको भी इनरोल कर लें। दूसरा यहाँ पे आपको याद रखना है, ये बैच भी आपका सेवनटीन्थ मार्च से स्टार्ट हो रहा है, तो इस बैच के साथ भी जुड़ करके आप अपने एग्जाम को क्रैक कर सकते हैं। दूसरा बैच यहाँ पे सफलता बैच, जो कि वाईफाई की टीम के द्वारा लाया गया है, वाईफाई स्टडी जो कि एक यूट्यूब चैनल है और इंडिया के बेस्ट एजुकेटर है। तो आपको यहाँ पर सेवनटीन्थ मार्च से ये बैच भी आपका आ रहा है, तो आप इसके साथ भी जुड़ सकते हैं। साथ ही साथ आपका यहाँ पर Foundation Batch है, जो कि आपका SSC CGL, ठीक है, दो हज़ार इक्कीस बाईस एग्जाम के लिए आप इसके साथ भी जुड़ सकते हैं, जो कि सेवनटीन्थ मार्च से स्टार्ट हो रहा है। साथ ही साथ एक Foundation Batch है जो SSC CPO exam का है, आप इसके साथ भी जुड़ करके अपनी तैयारी को आसान बना सकते हैं, अपने सीपीओ के लक्ष्य को पूरा कर सकते हैं। ए एम SSC ये भी आपका सत्रह मार्च मतलब आज से स्टार्ट हो रहा है। साथ ही SSC GD, SSC GD constable, तो आप इन सभी बैचेज को इनरोल कर सकते हैं। इसके अलावा हम हर संडे आपको एक स्पेशल स्कॉलरशिप प्रोग्राम लेकर आते हैं। तो ट्वेल्व पीएम को हर संडे को बारह बजे आपका यहाँ पर एक कॉम्बेट होता है। तो नेक्स्ट कॉम्बेट जो है उसमें संडे को है, तो आप जी टेन अनलॉक कोड या रेफरल कोड यहाँ पे अप्लाई करके इसको अनलॉक कर सकते हैं, ठीक है, इनरोल कर सकते हैं जी टेन कोड। और यदि आप unacademy को सब्सक्रिप्शन लेना चाहते हैं तो आप जरूर ज्वाइन करें, हमारे साथ जुड़ें और यूज करें यहाँ पर रेफरल कोड जी टेन। तो ये जी टेन कोड अप्लाई जरूर करें, ठीक है, क्लियर, ठीक है, क्लियर। तो जी टेन कोड आप अप्लाई जरूर करें, जी टेन, ठीक है, क्लियर। तो जी टेन और आपको ये G ten code UPSC, bank, railway हर कैटेगरी में इक्विवेलेंट वैलिड है। यदि हम बात करें आज की क्लास की शुरुआत की, तो जैसा कि कुछ लोग नए होंगे तो वो मुझे जान लें, मेरा नाम है Jitendra Kumar और मैं, मेरा जो रेफरल कोड है जी टेन और मेरा एक रेफरल कोड और है, यदि उसको भी आप अप्लाई कर सकते हैं, जीत लाइव। किसी भी कैटेगरी में आप यदि unacademy ज्वाइन करना चाहते हैं तो आप ज्वाइन कर सकते हैं जीत टेन और जीत लाइव के साथ। साथ ही साथ मैं जीएस का एजुकेटर हूं। मेरे जो प्लस कोर्स हैं, जो आपको प्लस unacademy प्लस यदि ज्वाइन करते हैं तो उसके लिए इंडियन हिस्ट्री के तीनों part, geography, polity, economy, science, current affair with strategy के, तो आप इसके साथ जुड़ करके अपनी तैयारी को आसान बना सकते हैं जीएस को लेकर के। यहाँ पर आप सब्सक्रिप्शन के लिए गेट सब्सक्रिप्शन में जाएंगे, यहाँ पर 24 मंथ में क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देखिए डिस्काउंट नहीं नजर आएगा, लेकिन यदि आप यहाँ पे कोड अप्लाई करते हैं जी टेन कोड, ये देखिए आपने अप्लाई किया जो जी टेन कोड है, इसको यदि आप अप्लाई करते हैं तो आपको डिस्काउंट भी हो जाएगा। और आगे आपको ध्यान देना है किस तरीके से यहां पर आपके कुछ कॉइन्स होंगे जो आपने स्पेशल क्लास में पढ़ करके जनरेट किए होंगे, तो उसको रेडीम कर सकते हैं। तो ये रेडीम करने के बाद आपका अमाउंट टोटल इतना कम हो जाएगा। तो इस बात का भी ध्यान रखें कि आपको कॉइन्स जो आपको मिलते हैं उनको भी रेडीम करना है। चलिए पहला क्वेश्चन आज का राइट आंसर दें। आज का पहला सवाल आपके सामने, आपसे मुझे उम्मीद है इस प्रश्न का सही उत्तर आप लोग देंगे। ठीक है, राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार के बारे में है कि राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार जो कि हमारे पूर्व प्रधानमंत्री राजीव गांधी के नाम पर दिया जाता है, इस राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार को सबसे पहले कौन जीता हुआ है, कमेंट में आंसर दें। ठीक है, दूसरी बात यहाँ पे राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार उन्नीस सौ इक्यानवे में शुरू किया गया, क्योंकि 89 तक हमारे प्रधानमंत्री रहते, 92 तक। ठीक है, उन्नीस सौ इक्यानवे और बानवे में ये शुरू किया गया। राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार मिनिस्ट्री ऑफ यूथ अफेयर, ठीक है, ये भी याद रखना, मिनिस्ट्री ऑफ यूथ अफेयर या हम बात करें एंड स्पोर्ट के द्वारा दिया जाता है, जो हमारी स्पोर्ट मिनिस्ट्री है, जो यूथ मंत्रालय की मिनिस्ट्री है, उसके द्वारा दिया जाता है। दूसरी इंपॉर्टेंट बात, ये इस बार जो याद रखना सबसे पहला अवार्ड किसे दिया गया है, तो सबसे पहला अवार्ड विश्वनाथन आनंद को दिया गया था, ये बात याद रखनी है। अभी जो राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार है, राजीव गांधी खेल रत्न, ये पीडीएफ भी आपको मिल जाएगी। खेल रत्न पुरस्कार जो है वो अभी कितने लोगों को मिला है, रत्न पुरस्कार कितने लोगों को 2020 में दिया गया है, उनके नाम मोस्ट इंपॉर्टेंट है, वो आपसे क्वेश्चन बन सकता है। तो फाइव पर्सन्स को दिया गया है, वो पांच व्यक्ति कौन है, तो सबसे पहले क्रिकेट के एक दिग्गज जिनका नाम आप लोग जानते हैं, रोहित शर्मा। रोहित शर्मा, इन्होंने क्रिकेट में वो कारनामे किए हैं, आपको पता ही है। ठीक है, रोहित शर्मा को राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार दिया गया है और इस जो राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार है अब इसकी राशि भी बढ़ा दी गई है, अब 25 लाख रुपए कर दिया गया है। पहले ये राशि कम थी, अब 25 लाख रुपए इस बार से दिए गए हैं, 25 लाख। दूसरी बात यहाँ पे दूसरे व्यक्ति कौन है, तो उनका भी नाम बताओ, रानी रामपाल। वो किस खेल से संबंधित है, नाम पूछे जाते हैं कई बार। तो यहाँ पे रानी रामपाल जो कि आपको पता है हॉकी टीम से संबंधित है, रानी रामपाल, इनका नाम भी याद करना है, रामपाल, रानी रामपाल। तो पहले पर्सन ये हो गए, दूसरे पर्सन ये हो गए, तीसरा पर्सन मोस्ट इंपॉर्टेंट है और उनका नाम है मोनिका बत्रा। ठीक है, या इनका नाम आपने ऐसे देखा होगा, मनिका बत्रा, मनिका बत्रा। मनिका बत्रा ये किस खेल से संबंधित है? तो टेबल टेनिस की खिलाड़ी हैं मनिका बत्रा, इनको भी राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार से नवाजा गया है। तो टेबल टेनिस भी याद रखना है कि किस खेल से संबंधित है, तो टेबल टेनिस गेम से ये संबंधित हैं। चौथा नाम मोस्ट इंपॉर्टेंट है और उनका नाम है, ठीक है, मरियप्पम, ठीक है, मरियप्पन। मरियप्पन जो है ये किस खेल से संबंधित है, प्लीज बताएं आप लोग। मरियप्पम। वीडियो को लाइक जरूर करें और वीडियो को शेयर भी करें, ठीक है, ये आपकी एक रिस्पॉन्सिबिलिटी है, तो आपको वीडियो को शेयर करना चाहिए, शेयरिंग इज कैरिंग, ठीक है। तो मरियप्पम, ठीक है, मरियप्पन जो है ये किस खेल से संबंधित है? पैरा एथलीट है ये, और ये पैरा एथलीट में इनको इस अवार्ड से नवाजा गया है। पैरा एथलीट हैं और इनको इस अवार्ड से नवाजा गया है, ठीक है। अब यहाँ पे पांचवा जो पर्सन है उसका नाम बताएं तो एक बहुत ही, ठीक है, रेसलर जिनको आप लोग बोलते हैं, बहुत ही अच्छी कुश्ती लड़ते हैं और फोगाट हैं, और इनका नाम है विनेश फोगाट। और ये विनेश फोगाट को भी, ठीक है, विनेश फोगाट को भी यहां पर क्या दिया गया? राजीव गांधी खेल रत्न दिया गया है। भारत के पांच खिलाड़ी जो राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार पाए हैं, आप सब इनके नाम जरूर याद कर लें। और दूसरी इंपॉर्टेंट बात मैंने ये भी बताया, राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार कब दिया गया था? सबसे पहला राजीव गांधी पुरस्कार विश्वनाथन आनंद को दिया गया था। और याद रखना, रोहित शर्मा, रानी रामपाल, मानिक बत्रा, मरियप्पम और विनेश फोगाट, इनको इस बार का नोबेल, ठीक है, इस बार का राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार दिया गया है। ये एक बात याद रखना, ये हमारे स्पोर्ट जगत का सबसे प्रेस्टिजियस अवार्ड है, इससे ज्यादा प्रेस्टिजियस अवार्ड कोई और है नहीं, ठीक है। दूसरी बात याद रखना कि यहां पर एक बात और याद रखना, मोस्ट इंपॉर्टेंट वो भी है, अभी तक सबसे युवा खिलाड़ी वो कौन है जिसको राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार मिला है? तो अभिनव बिंद्रा का नाम याद रखना कि 18 साल की उम्र में अभिनव बिंद्रा ने यह कारनामा कर हासिल कर लिया था। अभिनव बिंद्रा हैं जो सबसे युवा खिलाड़ी हैं, ठीक है, और उनको अभी तक पता है अठारह, एटीन की एज में ही eighteen year old youngest player का खिताब उनके पास है, ठीक है, ये भी आपको याद रखना है। चलिए आगे चलते हैं, अगला प्यारा क्वेश्चन, आप इसका राइट आंसर करेंगे, ठीक है। अब आप लोग यहां पर आप लोग बिल्कुल सिंपल तरीके से, ठीक है, which of the following biosphere reserve first establish by government of India, इनमें से कौन सा एक बायोस्फीयर रिजर्व है जिसको भारत सरकार ने सबसे पहले स्थापित किया था? राइट आंसर करें। वेरी गुड रोहित, हाँ क्रिकेट से हैं बिल्कुल, ठीक है, बिल्कुल ठीक है, हाँ यहां पे आप लोग राइट आंसर करें कि जो बायोस्फीयर रिजर्व है पहला कौन सा स्थापित किया गया था, ये आपको पहला बताना है, इंडिया में पहला। तो इंडिया में पहला जो बायोस्फीयर रिजर्व है उसका राइट आंसर दें तो यहां पे याद रखना 1986 में बनाया गया था। और ये नीलगिरी बायोस्फीयर रिजर्व ये हमारे भारत के तीन राज्यों से इसकी सीमा लगती है। मोस्ट इंपॉर्टेंट है साहब, कहां कहां से लगती है, तो आपका याद रखना तमिलनाडु, ठीक है, केरला और कर्नाटक से इसकी सीमा लगती है, ठीक है। ये उस सारे एरिया में नीलगिरी बायोस्फीयर रिजर्व पड़ता है। यहाँ पे एक विशेष प्रजाति पाई जाती है और उसका नाम है नीलगिरी तहर, ठीक है, नीलगिरी तहर और लाइन टेल्ड मकाओ। ये कई बार क्वेश्चन आते हैं कि सिर्फ स्पेशली कहाँ मिलते हैं, लाइन टेल्ड मकाओ, ठीक है, बंदर पूंछ मतलब सिंह पूंछ बंदर इसको बोलते हैं हिंदी में, लाइन टेल्ड मकाओ, और ये भी यहीं पे पाया जाता है। लाइन टेल्ड मकाओ एक बंदर है, वो भी यहीं पे पाया जाता है। क्लियर?
ठीक है, लायन टेल्ड मकाओ भी यहीं पर पाया जाता है, लायन टेल्ड मकाओ। ठीक है, अब यहाँ पे बात आती है कि हमारे अभी भारत में कितने बायोस्फीयर रिजर्व हैं, तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के आधार पर, ठीक है, इंडियन गवर्नमेंट के आधार पर हमारे 18 बायोस्फीयर रिजर्व हैं। ठीक है, 18, 18, उसमें से 12 बायोस्फीयर रिजर्व जो हैं, 12 बायोस्फीयर रिजर्व हैं वो यूनेस्को के मैप प्रोग्राम में शामिल किए गए हैं। यूनेस्को जो United Nation Educational Scientific Educational Scientific and Culture Organisation है, इसमें 12 को शामिल किया गया है। और वो जो 12 है उसमें नया भी शामिल किया गया 12वां, उसका नाम है पन्ना बायोस्फीयर रिजर्व। मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इसी साल का इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कि पन्ना बायोस्फीयर रिजर्व यूनेस्को के मैप प्रोग्राम, मैप प्रोग्राम है man and biosphere reserve programme, इसमें शामिल किया गया है। ठीक है, अब जो हमारे 18 हैं, यदि आप लोग एक बार सुनना चाहें तो मैं बता दूं, नहीं सुनना चाहें तो मैं आगे बढ़ूं। यदि आप लोग सुनना चाहेंगे तो मैं यहां पर शॉर्ट में लिख देता हूं और आपको पता भी हो जाएगा, इससे आपके नेशनल पार्क भी इंपॉर्टेंट है और बायोस्फीयर रिजर्व भी आपके पूछे जाते हैं। ठीक है, तो चलिए मैं आपको यदि एक बार शॉर्ट में बता देता हूं, कलर चेंज करता हूं, कलर का बड़ा इश्यू पड़ रहा है यहाँ पे, आपको क्लियर दिख रहा है ना, कोई दिक्कत तो नहीं हो रही है? ठीक है, तो मैं यहां पर शॉर्ट में लिख देता हूं नाम, नंबर इस तरीके से, इस तरीके से। तो यहां पर नंदा देवी, नंदा देवी हमारा एक बायोस्फीयर रिजर्व है, आपको ये जब पीडीएफ मिलेगी तो उसमें आप पढ़ सकते हैं। नंदा देवी बायोस्फीयर रिजर्व ये कहां पे पड़ता है, तो आप बोलना उत्तराखंड में पड़ता है। मोस्ट इंपॉर्टेंट है नंदा देवी। ठीक है, यहीं पर वैली ऑफ फ्लावर भी पड़ता है, तो नंदा देवी बायोस्फीयर रिजर्व कहां पड़ता है, उत्तराखंड में पड़ता है। ठीक है, अगला इंपॉर्टेंट यहाँ पे गल्फ ऑफ मन्नार, यदि आप खाड़ी की बात करें तो कहां पर होगा, Gulf of Mannar national park भी इन्हीं के नाम पर है। गल्फ ऑफ मन्नार ये बायोस्फीयर रिजर्व नेशनल पार्क भी है, और ये कहां पे पड़ता है, तो आप बोलना तमिलनाडु में पड़ता है। यहां पर एक सी काउ पाई जाती है, इसलिए चर्चा में रहता है, और उसका नाम है डुगांग। ठीक है, तमिलनाडु में पड़ता है, प्लीज भैया नोट कर लें। अगला यहाँ पे गल्फ ऑफ मन्नार के बाद यहाँ पे नोकरेक, नोकरेक जो है वो कहां पे पाया जाता है, चर्चा में रहता है नोकरेक। प्लीज आप लोग ध्यान से देखें, नोकरेक कहां पे पाया जाता है। ठीक है, नोकरेक जो हमारा बायोस्फीयर रिजर्व या नेशनल पार्क है कहां पर है, मेघालय में पड़ता है। ये भी एक बायोस्फीयर रिजर्व के रूप में भारत का जाना जाता है, मेघालय में पड़ता है। अगला प्यारा सुंदरबन, ये इसका नाम सुनकर के आप तुरंत आंसर देंगे, सुंदरबन। और सुंदरबन कहां पे है, तो सुंदरबन बायोस्फीयर रिजर्व भी है, नेशनल पार्क भी है और टाइगर रिजर्व भी है। ये कहां पे पड़ता है, तो वेस्ट बंगाल में पड़ता है। प्लीज भैया ये सारे इंपॉर्टेंट हैं, ये सारे आपके एग्जाम में आते हैं। देखिए सिर्फ क्वेश्चन कराने से काम नहीं चलेगा, आपको उससे जुड़ी हुई ये 10 बातें पता चल जाएंगी तो वो पोर्शन सॉलिड होगा। अभी नया बायोस्फीयर रिजर्व सबसे भारत का न्यूली बायोस्फीयर रिजर्व है ये, मतलब कि जिसको यूनेस्को ने अपनी लिस्ट में शामिल किया है, तो ये पन्ना आपको याद रखना है। क्लियर क्लियर सभी लोग देख रहे हैं ना, सभी लोग सुकून से समझ में आ रहा है ना। अगला इंपॉर्टेंट अगला इंपॉर्टेंट सुंदरबन के बाद आपको याद रखना है मानस बायोस्फीयर रिजर्व है। और मानस बायोस्फीयर रिजर्व कहाँ पे पड़ता है? तो मानस नेशनल पार्क कहाँ पे पड़ता है? वहीं पर ये बायोस्फीयर रिजर्व पड़ता है, असम में पड़ता है, ठीक है। अभी हाल ही में एक जगह आग लगी हुई है और उड़ीसा के एरिया में, और उस बायोस्फीयर रिजर्व में भी आग लगी हुई है, तो याद रखना सिमलीपाल, ये इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि अभी हाल ही में यहाँ पर आग लगी हुई है। सिमलीपाल बायोस्फीयर रिजर्व चुनाव के चक्कर में लोग पॉलिटिशियन यहाँ पे ध्यान नहीं दे रहे। ये आपका कहाँ पड़ता है? तो सिमलीपाल आपका उड़ीसा में पड़ता है, उड़ीसा में पड़ता है, उड़ीसा में पड़ता है। प्लीज नोट कर लें, सिमलीपाल आपका जहां पे आग लगी हुई है जंगल में वो यहीं पे है, याद रखना है। अगला इंपॉर्टेंट दिहांग दिवांग, तो दिहांग दिवांग करके आए जब देखो यहां पर दिहांग दिबांग, ठीक है, बायोस्फीयर रिजर्व कहां पे पड़ता है? तो आप बोलना अरुणाचल प्रदेश में पड़ता है, अरुणाचल प्रदेश में। प्लीज आप लोग नोट कर लें, अरुणाचल प्रदेश में पड़ता है। ये देखिए नेशनल पार्क में है और आपको याद रखना है। इसके अलावा यहां पर मैं आप कहां पे लिखूं, ऊपर लिख दूं चलेगा, ऊपर लिख दूं यहां पर। तो अब सबसे इंपॉर्टेंट है पंचमढ़ी बायोस्फीयर रिजर्व, ये बार बार पूछा जाता है, CGL कई बार पूछा है, तो आपको याद रखना ये मध्य प्रदेश में पड़ता है, एमपी में पड़ता है, ठीक है। इसके अलावा अचनार अमरकंटक, अचनार अमरकंटक ये भी आपका अचनार, अचनार अमरकंटक जो है ये कहां पे पड़ता है? तो आपको याद रखना ये भी अमरकंटक जो है एमपी में पड़ता है। तो कुछ मेजर आपके बायोस्फीयर रिजर्व थे जो मैंने आपको बताए, और उनको इतने तो आपको याद ही करने हैं। Nanda Devi, gulf of Mannar, Nokrek national park, Sundarban, Manas national park, Simlipal, Dihang, Pachmarhi, Pachmarhi, Achnar Amarkantak, और न्यूली जो अभी याद रखना पंच पन्ना, इसको यूनेस्को के मैप प्रोग्राम में शामिल कर दिया गया। ये कुछ इंपॉर्टेंट थे जो मैंने आपको बता दिए। क्लियर? हाँ, वो छत्तीसगढ़ के एरिया में पड़ता है। देखो लिखने के लिए तो मैं और भी लिख दूं जो और बाकी हैं, लेकिन लिखूं कहां मैं समझ नहीं पा रहा हूं। एक मिनट में बता देता हूं। इसके लिए मुझे लग रहा है एक एक्स्ट्रा पेज लेकर आना पड़ेगा कल से, ठीक है। जो और अन्य है सर इंग्लिश में लिखिए, ओके ओके इंग्लिश में, इंग्लिश में, ठीक है ठीक है, इंग्लिश वाले भैया ने बोला इंग्लिश में लिखना है, ठीक है। ग्रेट रन ऑफ कच्छ, ये भी एक बायोस्फीयर रिजर्व का पार्ट है जो भारत में आता है, ग्रेट रन ऑफ कच्छ। अभी आपने देखा होगा रन ऑफ कच्छ, ठीक है। ग्रेट रन ऑफ जो कच्छ है ये भी कहां पे पड़ता है, आप लोग इसका आंसर दें, ठीक है। इसके अलावा कंचनजंगा, ओहो हिंदी में लिख गया, कंचनजंगा, ठीक है, कंचनजंगा जो बायोस्फीयर रिजर्व है, ठीक है, कंचनजंगा जो बायोस्फीयर रिजर्व है ये कहां पे पड़ता है? कंचनजंगा जो बायोस्फीयर रिजर्व है तो ये आपका सिक्किम में पड़ता है, सिक्किम में पड़ता है। इसके अलावा एक और नाम याद रखना, अगस्ता मलाई बायोस्फीयर रिजर्व। अगस्ता मलाई लोग यहां पे गलत कर देते हैं, और अगस्ता मलाई और मलाई मृदु मलाई, ठीक है, तो अगस्ता मलाई बायोस्फीयर रिजर्व कहां पे पड़ता है? तो आप बोलेंगे केरला के एरिया में पड़ता है, केरल और तमिलनाडु के एरिया में पड़ता है, ठीक है। साफ क्लियर हो गया, मैंने मुदुमलाई से आपको पकड़ा दिया, तो केरल और तमिलनाडु या अनाईमुड़ी के पास में अन्नामलाई वहीं पे पड़ती है।
इसके अलावा ग्रेट निकोबार भी पड़ता है, तो ये आपका अंडमान और निकोबार में होगा। बस इतना ही इनको पता होना चाहिए कहाँ पड़ते हैं, ठीक है। तो ये नाम आप पता कर लेंगे। अब एक नाम ऐसा है जो थोड़ा सा आप गलत करेंगे, डिब्रू सिखोवा। तो डिब्रूगढ़ के नाम पे आप पकड़ सकते हैं, और डिब्रूगढ़ कहाँ पर है? डिब्रू सिखोवा। तो ये बायोस्फीयर रिजर्व बनाया गया है, ये डिब्रू सिखोवा कहाँ पर होगा? प्लीज कमेंट में आंसर दें, आप दीजिए भाई साहब, पार्टिसिपेट करिए, ठीक है। और इसके अलावा शेषाचलम, ठीक है, जो शेषाचलम बायोस्फीयर रिजर्व है, शेषाचलम, ठीक है, ये शेषाचलम बायोस्फीयर रिजर्व कहां पे पड़ता है? तो आप लोग इसका राइट आंसर दें। तो बिल्कुल सही आप यहाँ बता रहे हैं कि ये यहां पर आंध्र प्रदेश में पड़ता है, सॉरी आंध्र प्रदेश में पड़ता है, आंध्र प्रदेश में शेषाचलम हिल्स वहीं पर है, तो आंध्र प्रदेश में पड़ता है। इसके अलावा लास्ट में पन्ना जो बायोस्फीयर रिजर्व है, अभी मैप प्रोग्राम में शामिल कर दिया गया, ये कहां पे पड़ता है? मध्य प्रदेश में पड़ता है। क्लियर भाई साहब, नोट कर लें, इंपॉर्टेंट बायोस्फीयर रिजर्व थे, मैंने सारे आपको एक क्वेश्चन के साथ बता दिए और आपको ये पीडीएफ भी मिल जाएगी ताकि आप एक बार देख जरूर लें। अगला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आप लोग यहां पे बताइए, ईस्ट एशिया समिट की अभी हाल ही में मीटिंग हुई और इसमें जो मीटिंग हुई शिखर सम्मेलन में किस देश के प्रधानमंत्री ने इसकी अध्यक्षता की है? जहां पर यह हुई होगी उसी ने अध्यक्षता की है। तो राइट आंसर दें कि ईस्ट एशिया समिट की जो मीटिंग हुई है जिसमें 16 देश मेंबर हैं और इसमें कौन-कौन पार्टिसिपेट किया, राइट आंसर करें, किस देश में हुई है। तो आपको पता है, यदि आपसे यही नहीं पता होगा तो एक बात तो जरूर पता होगी, आसियान की छत्तीस, आसियान जो है, आसियान की, आसियान ग्रुप की ये 36वीं मीटिंग, ठीक है, थर्टी सिक्स मीटिंग जो है वो कहां पर हुई है? आप लोग राइट आंसर दें। Association South East Asian nation, ठीक है, एसोसिएशन है ये किसका? जो साउथ एशिया, एशिया के नेशन है, ठीक है, साउथ एशिया, ठीक है, साउथ ईस्ट एशियन नेशन, जो साउथ ईस्ट के एशियन देश हैं उसका ये एसोसिएशन है, ठीक है। अब इसका यदि ये आसियान कब बना था तो आपको पता होना चाहिए 1967 में बना था। हेडक्वार्टर कहाँ पे है तो आपको पता होना चाहिए जकार्ता पे है। दूसरा, इसमें कितने मेंबर कंट्री हैं तो ये भी आपको पता होना चाहिए आसियान में 10 मेंबर कंट्री हैं। उन दसों के नाम आपको मैंने बताए थे, सभी राजधानी आपको याद कराई थी। आई होप कि आप सबको याद होगा। यदि नहीं याद होगा, यदि मुझसे सुनना चाहते हैं तो मैं बता दूंगा, ठीक है। यदि सुनना चाहते हैं तो कमेंट में मुझे आंसर दें कि सर बता दो मुझे, आसियान के देश भी पता चल जाएंगे और एक बार राजधानियां भी पता चल जाएंगी, ठीक है, क्योंकि ये इंडिया के पड़ोसी देश में सारे के सारे पड़ोसी 10 देश हैं। यदि याद है तो कोई बात नहीं है, ठीक है। यहां पे हम बात कर लेते हैं कि ये जहां पे आसियान की मीटिंग होती है तो ये जो association of South East Asian nation है वहीं पर इसकी मीटिंग होती है। और आसियान की 36 मीटिंग कहां पर हुई है तो याद रखना वियतनाम पे हुई है। वियतनाम की कैपिटल जो है उसका नाम है हनोई, हनोई शहर पे हुई है, हनोई, हनोई पे हुई है, यह याद रखना है। क्लियर, याद है, वेरी गुड। हनोई पे हुई है, बता दो फास्ट बता दो, ठीक है। ब्रुनोई, ब्रुनोई, म्यांमार, ठीक है, ब्रुनोई की कैपिटल आपको पता ही है बंदर सेरी बागवान, म्यांमार की न्यायपीदे, ठीक है। यहां पर आ जाओ आप लोग, लाओस लैंडलॉक कंट्री है, ठीक है, लाओस की कैपिटल वियंतीना, ठीक है, वियतनाम जहां पे ये सबमिट हुई है, वियतनाम के कैपिटल का नाम हनोई, ठीक है। यहां पर आप कंबोडिया, कंबोडिया की कैपिटल आपको पता है क्या है भाई, कंबोडिया की तो फोनपेन, ठीक है। यहां पे इसके बगल में और क्या पड़ता है, थाईलैंड, इसकी कैपिटल बैंकॉक, ठीक है। एक यहां पे नोट करो, यहां पर सिंगापुर, सिंगापुर का सिंगापुर कोई मतलब नहीं है, ठीक है, सिंगापुर सिटी, ठीक है। यहां पर इंडोनेशिया जहां पे इसका हेडक्वार्टर जकार्ता है, और इसकी नई कैपिटल इंडोनेशिया की हो चुकी है अब कालीमंतनम, ये भी याद रखना है, ठीक है। अगला यहाँ पे फिलीपींस, फिलीपींस की कैपिटल क्या है तो आपको यह भी याद रखना है, फिलीपींस की कैपिटल मनीला, ठीक है। ये सारे देश इसके मेंबर पार्ट कंट्री के रूप में जाने जाते हैं, ठीक है। ये याद रखना है कि यहां पर Brunei, Myanmar, Laos, Vietnam, Cambodia, Thailand, ठीक है, इंडोनेशिया, फिलीपींस और सिंगापुर। कोई नाम गायब हो रहा है, कोई नाम गायब हो रहा है, कितने हो गए, तीन तीन छह तीन नौ, एक नाम कोई गायब है, अब कोई बताए वो कौन सा नाम है। राइट आंसर दें आप लोग, राइट आंसर आप लोग दें, एक कौन सा नाम है। मलेशिया, वेरी गुड, कुआलालंपुर, ठीक है, मलेशिया, और मलेशिया की कैपिटल है कुआलालंपुर, ठीक है। ये सारे देश आसियान के हैं, और आसियान के साथ जो छह अन्य देश आते हैं उसको साउथ ईस्ट एशिया समिट बोलते हैं, और उसमें कौन कौन आते हैं तो याद रखना चाइना, ठीक है, साउथ कोरिया, ठीक है, ऑस्ट्रेलिया, ठीक है, इंडिया, ठीक है, ये ऑस्ट्रेलिया, इंडिया, और यहां पे यूएस, और यहां पे, ठीक है, रसिया, ये इतने देश इसमें आते हैं। Clear, noted. East Asia summit की जो मीटिंग होती है इसमें याद देखना है, यहां पे याद रखना है, ठीक है। तो इसमें इंडिया मेंबर है, और आसियान का क्या इंडिया मेंबर है, ये तो बिल्कुल सही समझ गए आप लोग, आसियान का इंडिया मेंबर नहीं है, आसियान का इंडिया मेंबर नहीं है। आसियान में भारत का पड़ोसी म्यांमार मेंबर के रूप में जाना जाता है, नोट कर लेना। अगला इंपॉर्टेंट, अगली मीटिंग जो होनी है वो ब्रुनोई में होनी है, लेकिन सैंतीसवीं नहीं अड़तीसवीं होनी है, ठीक है। दिलवाड़ा का जो जैन टेम्पल है कहां पे पड़ता है, राइट आंसर दें, कमेंट में आंसर दें, दिलवाड़ा का जो जैन मंदिर है कहां पे पड़ता है, ठीक है। मोढेरा सन टेम्पल गुजरात में, और सोमनाथ आपको याद रखना सोमनाथ मंदिर, मोढेरा मोस्ट इंपॉर्टेंट है। अब यहां पे मैं बात करूंगा दिलवाड़ा का जैन मंदिर कहां पर है, तो आप लोग बोलेंगे जैन मंदिर राजस्थान में है। अब यदि मैं जैनिज्म की बात करूं, जैन धर्म के फाउंडर कौन थे, जैनिज्म के फाउंडर कौन थे, जैनिज्म के फाउंडर का नाम बताएं प्लीज, जल्दी बताएं, फाउंडर कौन थे, जैनिज्म के फाउंडर कौन थे। तो यहां पर जैनिज्म में जो फाउंडर होते हैं उनको तीर्थंकर कहा जाता है, तीर्थंकर। और जैनिज्म में कितने तीर्थंकर हुए हैं, चौबीस तीर्थंकर हुए हैं। पहले तीर्थंकर का क्या नाम है, पहले तीर्थंकर का क्या नाम है, फर्स्ट तीर्थंकर कौन थे, इनको आदिनाथ के नाम से भी जानते थे। अब नाम आप लोग बताना। नहीं नहीं, पहले नहीं, वो तो चौबीसवें तीर्थंकर हैं, ट्वेंटी फोर तीर्थंकर हैं जिनका नाम आप लोग लिख रहे हैं महावीर, वो तो चौबीसवें और आखिरी तीर्थंकर हुए हैं, इसीलिए इनको जैनिज्म का रियल फाउंडर बोला जाता है महावीर स्वामी को। वो चौबीसवें थे, ठीक है। ऋषभदेव, ऋषभदेव वेरी गुड, ठीक है, ऋषभदेव। और तेईसवें तीर्थंकर कौन हुए हैं? ऋषभदेव। इन सारे जो दिलवाड़ा के जैन मंदिर है, इन्हीं के मंदिर हैं। पांच मंदिर बने हैं जिसमें ऋषभदेव की प्रतिमा है, एक महावीर का मंदिर है, एक नेमिनाथ का मंदिर है जो बाईसवें तीर्थंकर हैं। तो बाईसवां, तेईसवां और चौबीसवां तीर्थंकर का नाम बताएं आप लोग। देखो यहां पर बाईसवें तीर्थंकर जो है, कलर चेंज कर लूं तभी, बाईसवें तीर्थंकर के रूप में आपको यहां पर मैं सबसे पहले नाम बता रहा हूं, ठीक है। तो उनका नाम है नेमिनाथ, नेमिनाथ। और इनके बारे में कहा जाता है नेमिनाथ के बारे में कि शायद ये महिला थी, कुछ लोग ये कहते हैं। और जो तेईसवें तीर्थंकर हैं उनका नाम है पार्श्वनाथ। और पार्श्वनाथ जो थे ना, इनका भी मंदिर यहाँ पे मिलता है। ऋषभदेव, नेमिनाथ, पार्श्वनाथ और महावीर स्वामी जो कि आखिरी तीर्थंकर हुए हैं इस जैनिज्म के। तो ये तीर्थंकर आपको याद होनी चाहिए, किससे जुड़ा हुआ है तो आपको ये भी पता होना चाहिए। दिलवाड़ा के जैन मंदिर कहाँ पे पड़ते हैं? राजस्थान के माउंट आबू में पड़ते हैं, याद रखना। माउंट आबू कहाँ पे पड़ता है तो आप लोग बोलना अरावली रेंज में पड़ता है। अब दूसरी बात यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट करंट में है कि अभी हाल ही में, ठीक है, जैन गुरु विजय वल्लभ के नाम का statue of statue of peace कहां पे स्थापित किया गया है? तो आप लोग राइट आंसर दें, statue of peace. Statue of unity तो गुजरात में है, स्टैचू ऑफ पीस कहां पे स्थापित किया गया है? यहां पे जैन मुनि है विजय वल्लभ साहब, उनकी, उनका स्टैचू है ये विजय वल्लभ साहब का। और ये कहां पे बनाया गया है? राइट आंसर दें, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, करंट में है, अभी दिसंबर के महीने पे था, राइट आंसर दें। तो राजस्थान में बनाया गया, प्रधानमंत्री मोदी जी ने इनका उद्घाटन किया है, पीएम मोदी ने इसका इनॉग्रेशन किया था, जो हमारे मोदी साहब हैं उन्होंने इनॉग्रेशन किया था। ये एक इंपॉर्टेंट फैक्ट है, याद रखना है आपको, ठीक है, कि अभी हाल ही में स्टैचू ऑफ पीस, देखो स्टैचू ऑफ यूनिटी में आप लोग कंफ्यूज हो जाएंगे, तो इसलिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनेगा, पाली डिस्ट्रिक्ट में पड़ता है। अगला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आप बताइए, अभी हाल ही में एक सौ नब्बेवां देश शामिल हुआ है, जब एक सौ नवासी शामिल हुआ था तब भी क्वेश्चन आया था साउथ सुडान, ठीक है, आईएमएफ में, ठीक है, आईएमएफ में अभी हाल ही में एक सौ नब्बेवां देश शामिल हुआ है, नया मेंबर सदस्य जुड़ा है, तो उसका नाम बताएं क्या है, कमेंट में आंसर दें, उसका नाम क्या है, ठीक है, हाँ बिल्कुल सही, उसका नाम बताएं क्या है, आईएमएफ में नए सदस्य के रूप में शामिल हुआ है और उसका नाम क्या है। अब यहां पर हम लोग आईएमएफ के बारे में थोड़ा सा लिख देता हूं जो इंपॉर्टेंट है। आईएमएफ पता है और वर्ल्ड बैंक दोनों ट्विन सिस्टर कही जाती हैं, क्योंकि दोनों की दोनों 1945 में ब्रेटन वुड कॉन्फ्रेंस के बाद बनाई गई थी। दूसरी इंपॉर्टेंट बात याद रखना, ये 1945 में बनी है तो इसके क्या हो गए हैं, 75 साल पूरे हो गए हैं, 75 ईयर कंप्लीट हो चुके हैं। इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड के बारे में बता रहा हूं, आईएमएफ इसको बोलते हैं। क्लियर साहब? अभी नया सदस्य देश कौन बनाया गया? एंडोरा बनाया गया। कुछ लोग श्रीलंका भी बता रहे हैं तो वो गलत है, एंडोरा बनाया गया है। मोस्ट इंपॉर्टेंट है कि नया सदस्य देश कौन सा है, तो एंडोरा है। एंडोरा कहां पे पड़ता है, तो यदि कोई आपसे पूछे तो एंडोरा दा वेला इसकी कैपिटल है, एंडोरा ठीक है, दी वेला इसकी कैपिटल है। और ये कहां पे पड़ता है, तो एक लैंडलॉक तरीके से है। दूसरी बात, इसकी ये राजधानी थी। और यहाँ पे करेंसी कौन सी चलती है, तो आप लोग पकड़ लोगे, जैसे मैं करेंसी बताऊंगा इस देश की तो आप लोग बोलोगे कि यहाँ पे पता है यूरो चलती है। तो यहाँ पे क्या है, ये यूरोपीय देश है और ये स्पेन और फ्रांस के बीच में दबा हुआ है, छोटा सा देश है, आपको याद रखना है, एंडोरा, ठीक है, एंडोरा। अरे नहीं बेटा एंडोरा है भैया, माना करो। आईएमएफ जो है, आईएमएफ की स्थापना 1945 में हुई थी, मतलब कि 75 ईयर बिफोर, ठीक है, मतलब 75 साल आईएमएफ के हुए हैं और वर्ल्ड बैंक के भी 75 साल हुए हैं। दूसरी बात, यदि हम बात करें आईएमएफ का जो हेडक्वार्टर है, प्लीज कमेंट में आप लोग आंसर दें। और इसके जो एमडी हैं उनका नाम क्या है, तो एमडी का नाम है क्रिस्टीना जॉर्जिया, ठीक है। यदि आपसे पूछा जाए कि क्रिस्टलिना जॉर्जिया कहाँ की एमडी है, तो यहीं के एमडी हैं, क्रिस्टलिना जॉर्जिया। यदि आपसे पूछा जाए कि क्रिस्टीना जॉर्जिया, जॉर्जिया तो कहाँ के एमडी, इसी के एमडी है क्रिस्टीना जॉर्जिया, ठीक है। क्रिस्टीना लेगार्ड यहां से चली गई हैं। दूसरी बात, यहां पे एक मोस्ट इंपॉर्टेंट बात याद रखनी है, आईएमएफ में एक भारतीय महिला है, वो पता है चीफ इकोनॉमिस्ट के रूप में अपॉइंटेड है, चीफ इकोनॉमिस्ट, और उनका नाम क्या है, कोई बताएगा कमेंट में आंसर, जल्दी जल्दी दें आप लोग। चीफ, चीफ इकोनॉमिस्ट जो है आईएमएफ में कौन है, राइट आंसर दें। और हमारे बैच के लिंक्स भी आपके साथ साझा हो रहे हैं, आप इनको भी इनरोल कर लें। चीफ इकोनॉमिस्ट कौन है, उनका नाम बताएं। तो यहाँ पे गोप, ठीक है, याद रखना है आपको भैया, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, गीता गोपीनाथ, गीता गोपीनाथ का नाम, जो कि यहां पर चीफ इकोनॉमिस्ट के रूप में अपॉइंटेड हैं, ठीक है भैया। आईएमएफ है, उसके बारे में मैंने बताया, हेडक्वार्टर आप लोगों ने कमेंट में बताया, हेडक्वार्टर जो है इसका कहां पर है, ये सिंपल सा क्वेश्चन है, तो वाशिंगटन डीसी है, वाशिंगटन, ठीक है, वाशिंगटन डीसी, याद रखना। इस, इस पीडीएफ को मैं आपको साथ शेयर कर दूंगा। अगला इंपॉर्टेंट, अगला इंपॉर्टेंट में दूसरी बात याद रखना, यदि आपसे पूछा जाए वर्ल्ड बैंक की स्थापना कहां हुई है, यहीं पर हुई है, ठीक है। यदि आप यहां पे कंफ्यूज मत होना, वर्ल्ड बैंक और ये दोनों ट्विन सिस्टर कही जाती हैं। वर्ल्ड बैंक का हेडक्वार्टर कहां है, जहां पर ये है, सेम डेट में स्थापित हुए थे। इसके जो चेयरमैन है, जो एमडी है या डायरेक्टर है, उनका नाम है डेविड मालपास, जिनके पास बहुत सारा माल है, ठीक है, मालपास इनका नाम है, बस ये नाम बस चेंज है, बाकी सारी चीजें यही है। दोनों की साथ में मीटिंग कंडक्ट होती है, ये भी याद रखना है। हाँ, डीसी का मतलब होता है डिस्ट्रिक्ट ऑफ कोलंबिया, ठीक है, वाशिंगटन डीसी। अगला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, आप बताइए जो सलाल डैम है किस नदी पे स्थित है, सिंपल सा आंसर है, आप लोग बताइए, ठीक है, आप लोग राइट आंसर दीजिएगा। एक क्वेश्चन यहां से आएगा आपके एग्जाम में। जम्मू कश्मीर जो है आपका राज्य है, जम्मू कश्मीर में कुछ मेजर रिवर है, आपको पता होगा, और उन मेजर रिवर में डैम है। यदि हम बात करें इतना एरिया ही अब जम्मू को मिला है, तो ये आपका जम्मू एंड कश्मीर है, ठीक है, यहाँ पे हम बात करेंगे, ये बाकी सब लद्दाख को दे दिया गया है, सारा का सारा मैप आप लोग ध्यान से देखें। यहाँ पे एक नदी बहती है, उसका नाम है झेलम, ठीक है, और यहां पे एक नदी बहती है, उसका नाम है झेलम के बाद, ठीक है, तो यहां पर झेलम के बाद चेनाब, ठीक है, यहां पे एक नदी है जहां पे इसका नाम है रावी, ठीक है। और यहाँ पे एक नदी है उसका नाम है ब्यास, और यहाँ से आ रही सतलज इनसे मिलती है और सभी जाकर के आगे निकल जाती हैं। ये आपको एस, तो ये किस नदी पर बना हुआ डैम है, आप लोग राइट आंसर दें तो चेनाब पे बना हुआ है, चेनाब पे। और कौन से डैम है, तो यहाँ पे देखो सलाल, सलाल आपने सुन लिया। दूसरा बगलिहार, बगलिहार डैम इसी पे, लास्ट ईयर क्वेश्चन बगलिहार पूछा था, उसके पहले सलाल पूछा था, ठीक है। अब इस बार यहां पे पूछेगा जो आपको बता दूं, दुलहस्ती पूछेगा, दुलहस्ती, और या तो नया पूछ लेगा जो करंट में है, और उसका नाम क्या है, रेतले, ठीक है। रेतले डैम भी इसी में बनाया जा रहा है, रेतले डैम, ठीक है, ये एक इंपॉर्टेंट है। दूसरी बात, झेलम नदी पे कौन सा डैम प्रोजेक्ट चल रहा है जो चर्चा में है, तो यहां पे उसको भी नोट कर लें। झेलम नदी पे कौन सा चल रहा है प्रोजेक्ट, तो उसको जान लें यहां पर। तो झेलम नदी पे जो प्रोजेक्ट है उसका नाम है उरी, जो अभी मूवी आई थी ना उसी के नाम पर उरी परियोजना यहीं पे चल रही है। दूसरी किशन गंगा, किशन गंगा, किशन गंगा इसी झेलम की सहायक नदी है, उस पे बनी हुई ये प्रोजेक्ट है। और तीसरा एक मोस्ट इंपॉर्टेंट जो कि आने के पूरे चांस हैं, उसका नाम है तुलबुल। तुलबुल परियोजना भी चल रही है, झेलम नदी जो कि वुलर लेक से होकर जाती है और इसका नाम तुलबुल है, तो तुलबुल से याद रखना है। रावी पे कौन सा प्रोजेक्ट चल रहा है कमेंट में बताएं, रावी पे कौन सा प्रोजेक्ट चल रहा है ये कमेंट में बताएं प्लीज। आप लोग कमेंट में मुझे रावी का प्रोजेक्ट बताएं, रावी में कौन सा प्रोजेक्ट चल रहा है। तुलबुल, उरी, ठीक है, किशन गंगा और तुलबुल। मतलब उरी जो होता है ये ऐसे झेलम रास्ता बदल के चलती है, श्रीनगर शहर इसी के किनारे पड़ता है। ये झेलम है, ये चेनाब है, ये रावी है, ये ब्यास है और ये सतलज है, और इन सबके ऊपर से यहां से आ रही जो सिंधु है ये ऊपर से निकल गई, ये सिंधु नदी है। सिंधु और सतलज दोनों का ओरिजिन भारत के बाहर से है, ये आपको याद रखनी है। क्लियर, ठीक है। हाँ हाँ बेटा, 1944, वो 1945 में पहली मीटिंग कंडक्ट की गई है। अगला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहां पे आ जाए, ठीक है, यहां पे याद रखना है आईएमएफ 45, ठीक है। सेवा जो ऐप है, जीवन सेवा ऐप, कोई बताया मुझे? ठीक है, नहीं नहीं, ये हरके नहीं भाई, हरके नहीं, जल्दी आंसर दो। बुलबुल नहीं बेटा, तुलबुल। वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें, वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें, क्योंकि ये आपकी एक नैतिक रिस्पॉन्सिबिलिटी है। देखिए मैं आपको अच्छा पढ़ा रहा हूं और भी अच्छा पढ़ाऊंगा, यदि आप वीडियो को शेयर करेंगे तो मैं डेली कंटिन्यू आपके लिए यहां पर 12 बजे क्लास रखूंगा और आपके इंपॉर्टेंट पोर्शन को कवर करते हुए मैं आपके लिए क्वेश्चन लेकर आऊंगा जो कि आपके एग्जाम में आते हैं और जहां से क्वेश्चन आए हैं उस एरिया को कवर कर दूंगा। यदि हम बात करें अगला, अभी हाल ही में जीवन सेवा ऐप किस राज्य सरकार ने शुरू किया था? ये एक्चुअली में बहुत बाद में शुरू किया गया है जीवन सेवा ऐप, ठीक है। जब कोरोना खत्म हो गया लगभग, मतलब कोरोना तो अभी तक खत्म नहीं हुआ, कोरोना के बारे में तो क्या ही कहना, कोरोना तो खत्म ही नहीं होने वाला, लेकिन कोरोना को लेकर के, कोविड नाइनटीन को लेकर के एक ऐप शुरू किया गया था, जीवन सेवा ऐप। ये किस राज्य ने शुरू किया था? राइट आंसर दें आप लोग, राइट आंसर दें, ठीक है, आप लोग राइट आंसर दें।
वेरी गुड, लोगों ने राइट आंसर दे रहे हैं, बिल्कुल सही, ठीक है। यहाँ पे केरला में बेटा ये नहीं था, केरला में नहीं था, यहाँ पे ब्रेक दी चैन नाम का इनिशिएटिव था, कैंपेन भी चलाया गया था ब्रेक दी चैन, ठीक है। उत्तर प्रदेश में आपको पता है कोरोना का अलग ही था, ठीक है, टीम चलाई गई थी, फाइव टीम थी। यहाँ पे आपको याद रखना है, ठीक है, दिल्ली का था ये, दिल्ली का राइट आंसर है। कोरोना सेवा ऐप अभी दिसंबर में शुरू किया गया था कि यदि कोरोना कहीं पे पेशेंट है तो उनको हम लोग आसानी से यहाँ पर लेकर आएंगे। दिल्ली में दिसंबर माह में शुरू किया गया है। इसके पहले आपको बता दें यहाँ पे फाइव टी इनिशिएटिव भी लाया गया था, ठीक है। तीसरा यहाँ पे आपको ने देखा होगा कोविशील्ड भी लाया गया था, ठीक है, कोविशील्ड, ठीक है, कोविशील्ड नाम का प्रोजेक्ट भी यहीं पे चलाया गया है। और यहीं पे आपको बता दें भारत का सबसे बड़ा कोविड हॉस्पिटल कहां पर है, तो दिल्ली में है। कोविड हॉस्पिटल भारत में कहां पर है, सरदार वल्लभ भाई पटेल के नाम पर हॉस्पिटल बनाया गया था, वो दिल्ली में बनाया गया था, वन थाउजेंड प्लस ब्लड का बेड का। अभी हाल ही में यदि आपसे पूछा जाए प्लाज्मा बैंक कोविड की कहां पर है, भारत में कहां पर थी, तो सिर्फ दिल्ली में है। प्लाज्मा बैंक भी आपको याद रखना है, ये भी यहीं पर थी, तो ये भी आपको याद रखना है। प्लाज्मा बैंक कहां पे थी, यहीं पे थी। प्लाज्मा बैंक से क्वेश्चन आने के ज्यादा चांस है प्लाज्मा बैंक, ठीक है, प्लाज्मा बैंक, क्योंकि प्लाज्मा जो होता है वो रेड ब्लड सेल्स और जो डब्ल्यू आर डब्ल्यू जो आपकी रेड ब्लड सेल्स होती हैं और डब्ल्यू बी सी होती है, इनके बीच में होता है प्लाज्मा। और प्लाज्मा जो है वो एक आपका क्या काम करता है, बॉडी में प्लाज्मा एंटीजन का काम करता है, मतलब रोग प्रतिरोधक क्षमता को तैयार करता है। अगला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आप लोग यहां पे ध्यान दीजिएगा। अभी आप बताइए कि अभी हाल ही में चाइना और नेपाल ने जो एवरेस्ट की हाइट है वो नाप करके बता दी, कितनी हुई है, बस ये बता दो, कितनी उन्होंने पैरामीटर बताया, कितनी बढ़ी है वो बता दो, बस सिंपल सा आंसर दो आप लोग कमेंट में। बिल्कुल आप लोग कमेंट में आंसर दो। प्लाज्मा बैंक दिल्ली में है, वेरी गुड, राइट आंसर दो, बिल्कुल सही। यहां पर सभी लोग राइट आंसर दे रहे हैं, थोड़ा सा भी कंफ्यूजन है क्योंकि हाइट ही इतनी बड़ी है। तो देखो छियासी मीटर हाइट बढ़ाई गई है, ये माना गया है कि एवरेस्ट की हाइट बढ़ गई है, कितनी, छियासी जो है वो सेंटीमीटर के आसपास हाइट बढ़ी है, तो ये अठारह सौ अड़तालीस पॉइंट एट सिक्स मीटर इसकी अब टोटल हाइट हो चुकी है। एवरेस्ट जो है, mount Everest, mount Everest, mount Everest जो है ये बता दे किस हिमालय में पड़ती है, तो आप बोलना ये ग्रेट हिमालय का पार्ट है, जो ग्रेट हिमालय है उसकी माउंटेन रेंज में आती है, ग्रेट हिमालयन रेंज में आती है, ठीक है। दूसरी इंपॉर्टेंट बात यहां पे एक बात याद रखना, इसको नेपाल में क्या कहा जाता है, तो सागर माथा कहा जाता है, सागर का माथा कहा जाता है। लोग यहाँ पे यदि आपसे कई बार अभी हाल ही में चर्चा थी सागर माथा संवाद, तो आपको याद रखना नेपाल ने करवाया था सागर माथा संवाद, इसी का नाम है सागर माथा। कई बार क्वेश्चंस आ जाते हैं तो आपको ध्यान रखना होगा। अगला इंपॉर्टेंट, ठीक है, एवरेस्ट के बारे में और बहुत सी, अभी हाल ही में who has been recognized as the world youngest, ठीक है, मात्र सात साल की उम्र में वो कारनामा करके इन्होंने हासिल किया है, ओनली सेवन ईयर ओल्ड, ठीक है, इंटरनेशनल, ठीक है, इंटरनेशनल बुक ऑफ रिकॉर्ड इन्होंने बनाया हुआ है, इन्होंने प्रोज और पोएट्री की बुक लिखने का रिकॉर्ड बनाया हुआ है। आप लोग राइट आंसर दें, इनका नाम क्या है, ठीक है, सात साल की हैं, ओनली सेवन ईयर ओल्ड हैं और इन्होंने ये कारनामा करके रखा दिया है, ठीक है। तो आपको बता दें यहाँ पे अभिजीता, ठीक है, अभिजीता गुप्ता जी है, ओनली सेवेंटी सेवन ईयर ओल्ड हैं और पोज पोएट्री को लेकर के बहुत अच्छी किताबें लिखती हैं। वर्ल्ड की यंगेस्ट आथर का अवार्ड इनको दिया गया है international book of record, ठीक है। अगला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपको याद रखना, अभिजीत गुप्ता अपने भारतीय हैं, ठीक है। Name the passage which use to pilgrims to Uttarakhand. आप बताना उत्तराखंड राज्य में जो खास करके यदि आपसे बात करें हम थोड़ा सा यहाँ पर इस तरीके से, ठीक है, यदि आप लोग यहाँ पर देखें, ठीक है, तो यहाँ पे आपका ये देखो, ये तो आपका ये वाला एरिया पड़ गया, ये तो आपको पता ही है, जम्मू एंड कश्मीर का एरिया पड़ गया, ये आपका लद्दाख का एरिया पड़ गया, यहाँ पे आपका ये वाला बॉक्स यदि ऐसे हम देख ले तो हिमाचल प्रदेश पड़ गया, और यहाँ पे आपका क्या पड़ गया, तो यहाँ पर आपका उत्तराखंड पड़ गया। यदि हम बात करें यहाँ पर मानसरोवर की यात्रा के लिए, कैलाश मानसरोवर पर्वत जो है यहाँ पे पड़ता है, एक मिनट कलर कहाँ गया, ऊपर जा रहा है, ठीक है, यहां पे पड़ता है मानसरोवर। तो कैलाश मानसरोवर की यात्रा के लिए कौन सा पास सबसे बढ़िया होगा और उसको उत्तराखंड से ओपन किया गया है, तो उत्तराखंड से कौन सा पास ओपन किया गया है। फिर इसके बाद यहां पर नेपाल पड़ता है, तो ज्यादा कंफ्यूज नहीं होना, फिर नेपाल के बाद सिक्किम पड़ता है। लोग पहले कैलाश मानसरोवर की यात्रा सिक्किम से आया करते थे, नाथुला और जेपला पास से होकर के इस तरीके से, तो ये डिस्टेंस ज्यादा होता था। अभी हाल ही में भारत सरकार ने यहां से रोड कनेक्टिविटी दी है। और याद रखना कि उत्तराखंड में वो कौन सा पास है, तो लिपुलेख पास है, जिसको लेकर के इतना ज्यादा विवाद हुआ और आपने देखा कि नेपाल भी अपने थोड़ा सा रुख बदल रहा था, ठीक है। तो यहां पर कौन सा पड़ता है, तो याद रखना लिपुलेख पास। पहली बात, पास जो पड़ते हैं वो हिमालय रीजन में पड़ते हैं, तो यहाँ पे लिपुलेख पास, माना पास और नीति पास। तो ये उत्तराखंड में कौन कौन से पास पड़ते हैं, तो नोट कर लो, नीति, सॉरी भैया, नीति, माना और लिपुलेख, नीति, माना और लिपुलेख, ठीक है, लिपुलेख। यदि इन पासों को पूछा जाए तो आप बोलना उत्तराखंड राज्य में पड़ते हैं। यदि आपसे यहां पे पास पूछे जाए हिमाचल में, तो मोस्ट इंपॉर्टेंट है, उसका नाम है सिपकिला पास, सिपकिला पास, सिपकिला दर्रा, जहां से आपको पता है सतलज नदी आती है, ठीक है, सिपकिला पास, ये सिपकिला दर्रा है। और यहां पे जो पास पड़ता है वो भी इंपॉर्टेंट है, उसका नाम है रोहतांग पास। अब रोहतांग पास का नाम जो है, पास तो यही है, लेकिन यहाँ पे टनल बनाई गई है, अटल टनल, वो एक मोस्ट इंपॉर्टेंट टनल है, जहां से, यहां से मनाली से लेह जाने का रास्ता है, यदि याद रखना यहाँ पे लेह पड़ता है। और यहाँ पे कौन सा पास पड़ता है, तो उसका नाम है, यहाँ पे थोड़ा श्रीनगर, यहाँ पे श्रीनगर से लेह जाने का रास्ता यहाँ पे जो पड़ता है उसका नाम है जोजिला, ठीक है, जोजिला पास, जोजिला पास आपसे पूछा जाएगा, ठीक है। और यहाँ पे कौन सा पास पड़ता है, उसका नाम है बनिहाल पास, जो कि बनिहाल पास कहां से कहां जाने का रास्ता है, तो जम्मू में, यहां से, यहां पे नोट करना मोस्ट इंपॉर्टेंट है, बनिहाल पास जाने का रास्ता कहां पे है, तो यहां जम्मू जो है आपका जो वैष्णो माता का मंदिर है, वहां से श्रीनगर जाने के रास्ते में बनिहाल पास पड़ता है। इसके अलावा यहां पे एक पास पड़ता है, उसका नाम है बुर्जिल पास, जो कि श्रीनगर से यहां पे पीओके पाक ऑक्यूपाइड कश्मीर में जाने का रास्ता है बुर्जिल पास। यहां पे कराकोरम पास जो कि भारत का सबसे ऊंचाई पे पास है। यहां पे एक दर्रा पड़ता है, उसका नाम है चांगला पास, ये थांगला पास, चांगला पास, तो एक इंपॉर्टेंट है, ठीक है। इसके अलावा यहां पे आपको याद रखना नाथुला और जेपला और डोकिया पास जो सिक्किम में पड़ते हैं। इसके अलावा बोमडिला और दीफू और यांगियाप जो पास है वो अरुणाचल में पड़ते हैं। यही हमारे इतने पास हैं।
बाकी दक्षिण भारत में हमारे पास पड़ते हैं, उनको एक ट्रिक है, तो यहाँ पे ऐसे याद कर लो, महाराष्ट्र में दो पास पड़ते हैं, महाराष्ट्र में टीवी बहुत देखते हैं लोग, और पीएस, ठीक है, मतलब थालघाट पास कहां पड़ता है? महाराष्ट्र में पड़ता है, याद रखना थालघाट, ठीक है। टी और बी, बी मतलब भोरघाट, ये भी महाराष्ट्र में पड़ता है। क्लियर? यदि आपको नहीं समझ में आ रहा है तो देखो मैं यहां पे बता दे रहा हूं, एक मिनट, मैं सर मैप भी लेकर आया था, मैं भूल गया जल्दीबाजी में। देखो यहां एक पास था, उसका नाम बनिहाल था, यहाँ पे एक जोजिला, और यहाँ पे आपका रोहतांग, यहाँ पे आपका सिपकिला, यहाँ पे आपका नीति, यहाँ पे आपका माना, यहाँ पे आपका लिपुलेख, यहाँ पे आपका, ठीक है, जेपला, ठीक है, यहाँ पे आपका नाथुला, यहीं पे आपका डोकिया, यहाँ पे आपका देखो यहाँ पे बोमडिला, यहाँ पे यांगयाप, यहाँ पे आपका दीफू जो ट्राई जंक्शन में पड़ता है दीफू, ठीक है, बोमडिला और दीफू। यहाँ पे एक मणिपुर में तुजू पास पड़ता है। इसके अलावा जो दर्रे हैं जैसे कि यहाँ पे यांगयाप, यहाँ पे एक ये है, यहाँ पे बुर्जिल है, ये अलग चीज है। यहाँ पे आ जाओ तो यहाँ पे दो पास पड़ते हैं क्योंकि पश्चिमी घाट में, और इसका नाम है टी और इसका नाम है बी, थाल घाट और बोरघाट। यहाँ पे पड़ता है पी और यहाँ पे पड़ता है एस, जो आपका नाक है एन ए सी, नीलगिरी, अन्नामलाई और कार्डमम हिल्स के बीच में पड़ते हैं। क्लियर, नोटेड? ये इतने हमारे मोस्ट इंपॉर्टेंट पास हैं, इसको मणिपुर वाले को याद रखना, तुजू पास इसको बोलते हैं, तुजू दर्रा। चले आगे, आगे चलते हैं, अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। जो हमारा क्वेश्चन है उसको थोड़ा फास्ट तरीके से करते हैं। ये दर्रे एक नए क्वेश्चन आएगा तो मैंने कहा एक बार पढ़ा देता हूं, क्योंकि एक बार यहां से क्वेश्चन बनने के चांस हैं ही, ठीक है। अगला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, अभी हाल ही में आईएलओ की अध्यक्षता किसे मिली है? आप लोग राइट आंसर दें, किस देश को आईएलओ का नया चेयरमैन, चेयरपर्सन, चेयरमैन, चेयरमैनशिप के लिए नियुक्त किया गया है? आप लोग राइट आंसर दें। आईएलओ में 35 सालों के बाद ऐसा कारनामा भारत को हासिल हुआ है, सिंपल सा आंसर इसका होगा। अब आईएलओ जो है इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन, ये कब बना था? मोस्ट इंपॉर्टेंट डेट है, तो 11 अप्रैल 1919 को ये आईएलओ का गठन हुआ था। ओफो, एक मिनट, 1919 में आईएलओ का गठन हुआ था। ये देखो यूएन के पहले से बनी हुई बॉडी है, जब यूनाइटेड नेशन भी नहीं बना था, तो ये भी आपको याद रखना है 1919। दूसरी बात, यदि इसका हेडक्वार्टर पूछा जाए कहां पर है, तो आप बोलना इसका हेडक्वार्टर जिनेवा स्विट्जरलैंड में है। यदि हम बात करें यहां पर इसका हेडक्वार्टर जिनेवा स्विट्जरलैंड में है। इसके जो डीजी हैं, डायरेक्टर जनरल हैं, उनका नाम था गाय राइडर साहब, गाय राइडर, ठीक है। और यदि आपसे पूछा जाए कि अभी हाल ही में चेयरमैनशिप एग्जीक्यूटिव बोर्ड की किसे मिली है, तो इंडिया को मिली है। और इंडिया के यहां पर कौन से शख्स अपॉइंट किए गए हैं, उनका नाम भी इंपॉर्टेंट है, अभी से जान लो, अपूर्वा, ठीक है, चंद्रा। अपूर्वा चंद्रा को आईएलओ में भारत ने नियुक्त किया है चेयरमैन अपूर्वा चंद्रा, अपूर्वा चंद्रा, ठीक है, अपूर्वा चंद्रा को यहां पे नियुक्त किया गया है आईएलओ में पहली बार 35 सालों के बाद। और ये जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है आईएलओ के बारे में, इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन। और इसको एक बात और याद रखना, यदि बहुत ही अच्छी तरीके जानना है, इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन को नाइनटीन 1969 का नोबेल पीस प्राइज भी दिया गया था, नोबेल पीस प्राइज, शांति का पुरस्कार भी ये पा चुके हैं। नीवल नोबेल पीस प्राइज या शांति का नोबेल पुरस्कार भी ये हासिल किए हुए हैं। वीडियो आप लोग इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें भाई साहब, इतना तो करना ही बनेगा। दूसरी बात, हमारे क्लास की आपको जो बैचेज की लिंक है वो भी मिल रही है, आप इनरोल करें, रेफरल कोड भूले भूले नहीं, जी टेन। यूएन की कौन सी एनिवर्सरी है? 24 अक्टूबर को यूएन की कौन सी एनिवर्सरी है? कमेंट में आंसर दें। 24 अक्टूबर को यूएन की कौन सी एनिवर्सरी सेलिब्रेट की गई है? राइट आंसर दें आप लोग। 24 अक्टूबर को यूएन की कौन सी एनिवर्सरी है? राइट आंसर दें आप लोग। यूएन का हेडक्वार्टर कहां पे? यूनाइटेड नेशन, जिसकी छत को अभी भारत सरकार ने, ठीक है, पूरी तरीके से सोलर किया है, ठीक है। यूनाइटेड नेशन हेडक्वार्टर आपका कहां पर है? न्यूयॉर्क में है। कब कब बना था, कौन सी बर्थ एनिवर्सरी है? तो आपको बता दें 45 में बना था, ये भी याद रखना है। 24 अक्टूबर को यूएन डे के रूप में सेलिब्रेट करते हैं और यूएन डे के अलावा 24 अक्टूबर को पोलियो डे भी होता है, तो लोग यहाँ पे कंफ्यूज ना हो, भारत पोलियो फ्री हो चुका है, ठीक है। दूसरी बात आपको याद रखना है कि यूएन की जो मेजर जो है वो छह अंग है। कौन कौन है? इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस, ठीक है, यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल, ठीक है, यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली, ठीक है, इसके छह अंग है, यूएन के छह अंग है, ठीक है, ECOSOC economical and social council, ठीक है, और इसके अलावा ट्रस्टीशिप काउंसिल और सेक्रेटेरिएट, ठीक है। ट्रस्टीशिप काउंसिल जब यूएन बना था तो ये सारे इसके छह अंग थे। और मैंने एक और क्या बोला, ट्रस्टीशिप काउंसिल के अलावा क्या बोला है, हाँ सेक्रेटेरिएट, सेक्रेटेरिएट, इसके छह मेजर अंग हैं। यूएन में जो है छह भाषाओं का प्रयोग किया जाता है बोलने के लिए। जैसे आप कोई जाएंगे काम के लिए तो यूएन में ओनली सिक्स लैंग्वेज को ऑफिशियल लैंग्वेज माना गया है। सिक्स ऑफिशियल लैंग्वेज है यूएन की, वो भी याद करना इंपॉर्टेंट है। सिक्स ऑफिशियल लैंग्वेज जो यूएन की है उनका नाम है सेफ कार। ट्रिक है मेरी बनाई हुई, तो आप इसको याद कर सकते हैं, सेफ कार। कैसे सेफ कार? तो ये छह भाषाएं हैं, कौन कौन? तो याद रखना Spanish, English, French, Chinese, Arabic और रशियन। तीन एशिया की या तीन यूरोप की भाषाएं हैं, प्लीज नोट कर लें, ठीक है। स्पेनिश नोट करना है, मुझे लिखना है तो आप लोग बता दिया करें कमेंट में कि आप लिख दें मुझे, ठीक है, लेकिन इंपॉर्टेंट है, छोड़े नहीं यहां पर। स्पेनिश यूएन की छह भाषाओं में, इंग्लिश, ठीक है, यह आपका फ्रेंच हो गया, ठीक है, ये आपका चाइनीज हो गई, ठीक है, चाइनीज, और यहां पे अरेबिक, अरेबिक भाषा को भी शामिल किया गया है, और यहां पे एक आपको याद रखना रशियन। ये छह भाषाएं यूएन में अभी तक यूज होती हैं ऑफिशियल। हिंदी की हम डिमांड कर रहे हैं कि हमारी यूएन में जोड़ी जाए। यूनाइटेड नेशन जो सिक्योरिटी काउंसिल है, यहाँ पे जनरल असेंबली, इसमें सभी सदस्य देश आते हैं, एक सौ तिरानवे मेंबर। लेकिन जो सिक्योरिटी काउंसिल है इसमें पंद्रह मेंबर आते हैं, पांच परमानेंट होते हैं और दस नॉन परमानेंट होते हैं। दस नॉन परमानेंट जो होते हैं वो दो सालों के लिए होते हैं और अभी हाल ही में इंडिया को इसमें अपॉइंट किया गया है। India as a appointed as a non, ठीक है, United Nation Security Council non permanent member. यदि हम पांच परमानेंट मेंबर की बात करें तो आप लोग इनको भी याद कर सकते हैं, बड़ा ही सिंपल है। तो आपको याद रखना है यहाँ पे यूएसए, ठीक है, यूके, ठीक है, और यहाँ पे आपको यूएसए, यूके के अलावा फ्रांस और रसिया और चाइना, ठीक है। बस ये आपको पांच देश याद रखने हैं जो यहाँ पे आपको याद करने हैं कि पांच देश यूनाइटेड नेशंस सिक्योरिटी काउंसिल के परमानेंट मेंबर हैं जिनके पास वीटो पावर है। यूएन की स्थापना 45 में हुई थी, इसलिए 75 साल पूरे हुए हैं यूएन के एनिवर्सरी के। मैंने यूएन की ऑफिशियल लैंग्वेज भी आपको बता दी और मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक भी आपको यहाँ पे क्लियर कर दिया। अगला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ पे राइट आंसर दे। अभी हाल ही में बताइए वर्ल्ड का पहला, दुनिया का पहला फ्लोटिंग जो नेशनल पार्क है केबुल लामजाओ, ठीक है, दुनिया का पहला, ये कहां पर स्थित है? तो आप लोग यहां पे वर्ल्ड का फर्स्ट, वर्ल्ड का पहला ये फ्लोटिंग नेशनल पार्क जो केबुल लामजाओ नेशनल पार्क है, ये कहां पर है? पूरी दुनिया में एकमात्र नेशनल पार्क है जो कि तैरता हुआ नेशनल पार्क है। राइट आंसर कमेंट में दें और थोड़ा फास्ट आंसर दें, ठीक है, क्योंकि ज्यादा से ज्यादा हमें क्वेश्चंस करने हैं। वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। देखिए भाई, मैं आपको बेहतरीन ढंग से यदि पढ़ाने की कोशिश कर रहा हूं तो आप भी मेरे लिए थोड़ा सा तो करें, ये तो आपकी नैतिक रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है। शेयरिंग इज केयरिंग, ठीक है। और वीडियो को लाइक जरूर करें और वीडियो को लाइक करने के साथ क्या आप जिस तरीके से अपने दोस्तों को अन्य वीडियो शेयर कर सकते हैं, ग्रुपों में शेयर कर सकते हैं, तो क्या इस वीडियो को आप साझा नहीं कर सकते? ठीक है, साझा करने से ही सारे काम बनते हैं, ठीक है, शेयरिंग इज केयरिंग। तो यहाँ पे हम बात करें फ्लोटिंग नेशनल पार्क जो है वो कहां पर है, तो आप बिल्कुल सही बता रहे हैं कि मणिपुर में है। दूसरी बात यहाँ पे जो केबुल लामजाओ नेशनल पार्क है भैया, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, आपको याद रखना है, ठीक है। तो यहाँ जो केबुल लामजाओ नेशनल पार्क है ये आपका फ्लोटिंग नेशनल पार्क है, तो तैर कहां पे रहा है? तो लोकटक लेक में तैर रहा है। और ये लोकटक लेक जो है ये मणिपुर की लाइफ लाइन है, यहाँ पे फ्रेश वाटर है, लोग पीने वाला पानी, इसलिए इसको लाइफ लाइन बोलते हैं। फ्रेश वाटर लेक है मणिपुर की, ठीक है। दूसरी बात आपको बता दें, यहाँ पर जो केबुल लामजाओ नेशनल पार्क है, एक ऐसा जीव पाया जाता है जो पूरी दुनिया में यहीं पे पाया जाता है और उसका नाम क्या है, वो इतना मदमस्त है कि डांस भी करता है, और उसका नाम है संघाई, जिसको डांसिंग डियर के नाम से भी जानते हैं, संघाई, ठीक है। संघाई हिरन, इसी को डांसिंग डियर भी बोलते हैं, तो कोई कंफ्यूजन, इसी को डांसिंग डियर भी बोलते हैं। क्लियर, कोई दिक्कत यहाँ पे? दूसरी बात याद रखना यहाँ पर कि यहां पर जो मणिपुर है, तो ऐसे आप लोग लिखते हैं ना मानी, ठीक है, या ऐसे लिखते हैं मानी, तो यहां पर बहुत से फेस्टिवल होते हैं तो उनको भी जान लो, जैसे कि मोस्ट इंपॉर्टेंट संघाई, संघाई, ये संघाई फेस्टिवल यहीं पर होता है, ठीक है। यदि आपसे लास्ट ईयर पूछा गया था लाई, तो लाई हरोवा फेस्टिवल भी यहीं पर होता है, लाई हरोवा, ठीक है। तीसरा यहां पर सीरुई, सीरुई लिली का फूल खिलता है, तो यहां पर सिरुई लिली नेशनल पार्क भी है और सिरुई लिली फेस्टिवल भी होता है। तो लाई, संघाई, सिरुई, और इसके अलावा ऑरेंज, ऑरेंज फेस्टिवल भी यहीं पर होता है, ऑरेंज फेस्टिवल, ठीक है, ऑरेंज फेस्टिवल भी यहीं पर होता है मणिपुर में। और इसके अलावा मोस्ट इंपॉर्टेंट जिसको लेकर के बहुत सी चीजें गलत हो रही हैं लोगों के द्वारा, तो यहां पर ध्यान दो कि अभी हाल ही में चेरी ब्लॉसम, चेरी ब्लॉसम, ये चेरी ब्लॉसम फेस्टिवल मेघालय का है और मेघालय में होता है। लेकिन एक नया फेस्टिवल है जो 2017 से हो रहा है, स्टार्ट हुआ है, चेरी ब्लॉसम माओ फेस्टिवल मणिपुर में होता है। बाकी यदि चेरी ब्लॉसम हो तो आप मारना मेघालय, यदि चेरी ब्लॉसम माओ लगा हो तो आपको मारना है मणिपुर। ये आप गलती ना करके आए। और चेरी ब्लॉसम फेस्टिवल नहीं हुआ है, चेरी ब्लॉसम माओ फेस्टिवल अभी हाल ही में जनवरी या फरवरी में आपका यहां पर कराया गया है। किसके द्वारा? मणिपुर गवर्नमेंट के द्वारा। नोटेड, इंपॉर्टेंट है सारे, ये पीडीएफ मैं आपको सेंड कर दूंगा यदि आप चाहिए तो। इसी प्रकार मिजोरम के फेस्टिवल हैं, आपको यहां पे याद कर लें भैया, बार बार नहीं पढ़ाना होगा। मिजोरम, तो आप लोग ध्यान दें, ये हम लोग यहाँ पे जो लगाते हैं, तो जैसे यहाँ पे एक फेस्टिवल आपसे पूछा गया है, कई बार पूछा गया है, जो कुटपई, तो आप लोग तुरंत बोलना मिजोरम में होता है, क्योंकि जो लगा हुआ है, दिमाग लगाना उसमें कि जो लगा हुआ है। जैसे यहाँ पे आई लगा हुआ है, यहाँ पे जो लगा हुआ है। यहाँ पे दूसरी बात और याद रखना एक इंपॉर्टेंट, कि यहाँ पे आप लोग जो गलती करते हैं कि एक और नाम यहाँ पे इस तरीके से जो कुटपई हो गया, उसी प्रकार एक फेस्टिवल है कुट लगा है, तो यहाँ पे कुट लगा है तो चपचार कुट, चपचार कुट। और ये देखो बार बार आपसे CGL में भी पूछा गया था, ये दोनों फेस्टिवल आए थे, अलग अलग उसमें आए थे। और ये आपको मैंने जितने फेस्टिवल बताए ना, एक फेस्टिवल यहां से आएगा ही, ठीक है, वो आपके एक ना एक सेट में आ जाता है। तो यहाँ पे मिजोरम में कौन से होते हैं? जोकुटपई और चपचारकुट। उसी प्रकार त्रिपुरा में तो खर्ची, त्रिपुरा तो खर्ची पूजा होता है, ठीक है। तो मैंने आपको इस तरीके से याद कराए थे। आगे चलते हैं, अगला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। अभी हाल ही में सिक्योर एप्लीकेशन फॉर इंटरनेट, ये एक प्रकार का साई नाम का साइन, यदि आपसे शॉर्ट में पूछा जाएगा तो फुल फॉर्म पूछा जाएगा। सबसे पहले तो आपसे फुल फॉर्म पूछा जाएगा आखिरकार ये साई है क्या, साई है क्या, तो आप बोलना एक सिक्योर एप्लीकेशन है फॉर, ठीक है, इंटरनेट। जैसे आप मैसेजिंग का एप्लीकेशन है, जैसे हम लोग टेलीग्राम या व्हाट्सएप यूज करते हैं, उसी प्रकार हमारी इंडियन आर्मी के द्वारा इस साई एप्लीकेशन को डेवलप किया गया है। फुल फॉर्म मोस्ट इंपॉर्टेंट है सिक्योर एप्लीकेशन फॉर इंटरनेट, ये फुल फॉर्म आपको याद रखना है। किसके द्वारा डेवलप किया गया है? तो इंडियन आर्मी के द्वारा डेवलप किया गया है। और इंडियन आर्मी के एक, ठीक है, कर्नल है या लेफ्टिनेंट है, उनके द्वारा यहां पर शंकर साई के द्वारा इसमें महत्वपूर्ण काम किया गया है। शंकर साई इनका नाम है, ये कर्नल है और इनके द्वारा महत्वपूर्ण काम किया गया है। सिक्योर एप्लीकेशन फॉर इंटरनेट इसका फुल फॉर्म है, आपको याद रखना है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। शंकर साई और इंडियन आर्मी के द्वारा ये डेवलप किया गया है। अच्छा, दूसरी बात, एक बड़ा प्यारा क्वेश्चन, अभी दुनिया का पहला बुलेट प्रूफ है, ठीक है, बुलेट प्रूफ हेलमेट जो डेवलप किया है किस भारतीय के द्वारा डेवलप किया गया है? अभी तक दुनिया में सिर्फ भारत ने डेवलप किया है बुलेट प्रूफ हेलमेट, और वो किस भारतीय ने डेवलप किया है? आप लोग कमेंट में आंसर दें। वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करते रहें, वीडियो को शेयर करते रहें, और मेरे जो कोर्स है आप लोग उनको भी ज्वाइन कर लें। आज जो आपकी स्पेशल क्लास है 9 पीएम पर है मुकाबला, तो आप 9 बजे मुकाबले में आए, वहां पर भी मैं अपकमिंग जो क्वेश्चन है वो आपको करा रहा हूं, बहुत ही प्यारे क्वेश्चन, राइट आंसर दें, वेरी गुड। अगला इंपॉर्टेंट मिश्रा जी हैं, बिल्कुल सही, अनूप मिश्रा, वेरी गुड। अब यहां पे आप लोग राइट आंसर दें, जात और जो सवार है ये आखिरकार किस सिस्टम में दिया गया है, जात और सवार की व्यवस्था कहां पर दी गई है, राइट आंसर दें। जात और सवार है क्या?
जात और सवार है क्या? जात और सवार, जात का मतलब क्या होता है? सवार का मतलब तो आपको सवारी, ठीक है, और जात का मतलब आपका स्टेटस, स्टेटस की बात है। तो स्टेटस की यदि बात है, स्टेटस ऑफ रैंक, ठीक है, तो ये एक प्रकार की रैंक निर्धारित करने का विषय था और रैंक निर्धारित करने की व्यवस्था ये किसके द्वारा शुरू की गई? तो जात और सवार व्यवस्था अकबर ने शुरू की थी और अकबर ने एक नया सिस्टम शुरू किया था, मनसबदारी सिस्टम। और मनसबदारी में इतने आपको मनसब के जात और सवार के पद दिए जाते हैं, आप ऑफिसर रैंक में इस आधार पर रहेंगे, सिविल में भी और युद्ध के लिए भी आप काम करने के लिए अवेलेबल रहेंगे। तो ये अकबर के द्वारा शुरू की मनसबदारी व्यवस्था है। अकबर ने इस व्यवस्था को शुरू किया था, जो कि एक जात और सवार एक रैंक निर्धारित करते हैं। सवार जो कि आपको हॉर्स कितने रखने हैं इस बात के लिए था, और जात का मतलब आपका स्टेचर, स्टेटस ऑफ रैंक क्या है, और मनसबदारी इसकी ऑफिशियल हायरार्की को बनाता था और ये अकबर ने इंट्रोड्यूस किया था। याद रखना, मनसबदारी सिस्टम किसने शुरू किया है? अकबर ने शुरू किया है, महान अकबर, याद रखना। दूसरी इंपॉर्टेंट बात, जजिया जो एक प्रकार का गैर हिंदुओं पर ले जाने वाला टैक्स था, उसको अकबर ने ही अंत किया था। अगला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, और इसीलिए ये महान हुआ। अगला इंपॉर्टेंट थोड़ा एक प्रकार का एक स्पोर्ट डांस है, राइट आंसर दें, ये कहां का स्पोर्ट डांस है? इस डांस को करते समय लोग स्पोर्ट स्टाइल में डांस करते हैं, आप लोग बताएं थोड़ा डांस कहां का डांस है? राइट आंसर दें, थोड़ा कहां का डांस है। इसी के साथ मैं मोस्ट इंपॉर्टेंट बातें बताने वाला हूं जो आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से 100% आएगी। राइट आंसर दें आप इसका, और इसको सुनकर ही जाएं। जो लोग आते हैं आयाराम गयाराम की पॉलिटिक्स में कब तक फंसे रहोगे? आते हो चले जाते हो, आते जाते इन खूबसूरत गलियों से कभी कभी रुक जाया करो, ठीक है। आप बताओ थोड़ा थोड़ा एक प्रकार का स्पोर्ट डांस है कहां पर होता है? बिल्कुल राइट आंसर कमेंट में दें, मैं कमेंट देख रहा हूं, बिल्कुल सही। कुछ लोग गलत बता रहे हैं, कुछ लोग सही बता रहे हैं। हिमाचल वाले बिल्कुल सही हैं, हिमाचल प्रदेश में होता है। इसी प्रकार हमारे देश में स्पोर्ट डांस या मार्शल डांस जो होते हैं वो मोस्ट इंपॉर्टेंट है, जहां से क्वेश्चन आते हैं और आने के पूरे चांस हैं। तो यहाँ पे आ जाओ, भारत में जो मार्शल आर्ट्स हैं या कुल मिला के मार्शल आर्ट्स भी है परफॉर्म की जाती है, वो कौन कौन सी हैं, आप लोग प्लीज उनको नोट कर लो, प्लीज उनको नोट कर लो, हंड्रेड परसेंट एक क्वेश्चन आएगा। थांगटा, कमेंट में आंसर दें, थांगटा कहां की मार्शल आर्ट है, भारत में किस क्षेत्र में होती है थांगटा, ठीक है। अगला इंपॉर्टेंट मर्दानी खेला, कमेंट में आंसर दें, सिर्फ कमेंट में। मर्दानी खेला, ये क्वेश्चन से मैं आपसे पूछ रहा हूं, ये भी एक मॉक है। मर्दानी खेला, आप इसको मॉक क्यों नहीं समझते? मर्दानी खेला। अगला इंपॉर्टेंट यहां पे पारी खांडा, ये मार्शल आर्ट है भारत में कहां कहां होती है? पारी खांडा, पारी खांडा, ये मार्शल आर्ट कहां पे होती है? तो आप लोग तीनों के नाम मुझे कमेंट में, कुछ लोग दिख रहे हैं, कुछ लोग नहीं दिख रहे हैं। देखो भैया, जो थांगटा मार्शल आर्ट है, या ऐसे लिखा जाए थांगटा, ये मार्शल आर्ट कहां पे होती है? तो आप लोग याद रखना मणिपुर में होती है, अभी हाल ही में चर्चा में है, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट चर्चा में है। दूसरी मर्दानी खेला, ये महाराष्ट्र के रीजन में लोग करते हैं, परफॉर्म करते हैं, ठीक है। यहाँ पे वुमेन जो है वो लाठियों से लड़ती हैं। पारी खांडा बिहार की मार्शल आर्ट है, ठीक है, बिहार की मार्शल आर्ट है, इंपॉर्टेंट है, हंड्रेड परसेंट आएगी। मर्दानी फॉर महाराष्ट्र, खूब लड़ी मर्दानी। अगला इंपॉर्टेंट यहाँ पे कलारी पट्टू, ठीक है, कलारी पट्टू, कलारी पट्टू इतनी ज्यादा इंपॉर्टेंट है कि आपसे पूछी जाएगी कलारी पट्टू, ठीक है, डबल पी लगाते हैं कलारी पट्टू, ठीक है। आप यहां पे बताएं कलारी पट्टू जो है, ठीक है, कलारीअप्पा पट्टू जो है, कलारीअप्पा पट्टू ये कहां की मार्शल आर्ट है? केरल की मार्शल आर्ट है। आप सुनना मेरी बात को, इसमें भी स्टार लगा रहा हूं, स्टार लगाने की वजह है, ठीक है। अगला इंपॉर्टेंट, ठीक है, अगला इंपॉर्टेंट यहां पे सिलंबम, सिलंबम ये भी एक प्रकार की मार्शल आर्ट है। कहां पर होती है? तो तमिलनाडु के एरिया में होती है, तमिलनाडु के एरिया में होती है, लोग गलत ना करें, तमिलनाडु में होती है, ठीक है, तमिलनाडु में। इसी प्रकार एक मोस्ट इंपॉर्टेंट मार्शल आर्ट है जो अब लिखने जा रहा हूं और उसका नाम मोस्ट इंपॉर्टेंट है, और उसका नाम क्या है तो यहां पे नोट कर लेना उसको, मलखंबा। मलखंबा ये कहां की मार्शल आर्ट है? मलखंबा, तो आपको याद रखना मलखंबा, सॉरी खंबा है, ठीक है। मलखंबा मार्शल आर्ट कहाँ की है? तो आप बोलना मध्य प्रदेश और कुछ एरिया महाराष्ट्र में होती है, इसमें भी स्टार लगा रहा हूं, ठीक है। इसके अलावा एक और है जो कि आपको पता है पंजाब में होती है, उसका नाम है गटका। जो आपने देखिए निहंग लोगों को देखा होगा, ठीक है, गटका मार्शल आर्ट जो है गटका, ये कहां पर होती है? तो पंजाब में होती है, और इसमें भी स्टार लगा रहा हूं, स्टार लगा रहा हूं। गटका कहां पे होती है? तो आपको याद रखना है कहां पर, तो आपको पंजाब के रीजन में गटका मार्शल आर्ट होती है, साहब नोट कर लेंगे, ठीक है। अगला इसके अलावा लाठी खेला एक प्रकार की मार्शल आर्ट है, लाठी खेला ये कहां पर होती है? तो आप लोग प्लीज नोट कर लें, लाठी खेला, एक क्वेश्चन यहां से आएगा, लाठी खेला कहां पर होती है? वेस्ट बंगाल के रीजन पे होती है, क्लियर। अब यहां पे आ जाओ, ये स्टार जो लगा है, क्यों स्टार लगाया है आखिरकार आपने? ये स्टार इसलिए लगाया है साहब, ये एक नहीं दो स्टार लगा दे रहा हूं, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है क्योंकि इनको पहली बार हमारे नेशनल जो स्पोर्ट खास करके गेम है जिसको हम लोग बोलते हैं, ठीक है, national youth game, national youth game जो आपके 2021 में होने हैं वो आपको पता ही होगा कहां पे होने हैं, कमेंट में आंसर दे दें। उस नेशनल यूथ गेम में इन चारों मार्शल आर्ट को शामिल किया गया है एज ए गेम, और इसमें अब लोगों को अवार्ड भी मिलेंगे। ये चारों मार्शल आर्ट को शामिल किया गया है national youth game. National youth game कहां पे होने हैं? 2021 में हरियाणा पे होने हैं, 2021 में हरियाणा पे होने हैं। कौन सा एडिशन होना है? पंचकुला में होना है हरियाणा में, फोर्थ एडिशन होना है। तीसरा एडिशन कहां पे हुआ था? असम में हुआ था, यूथ गेम्स। अब मैं यहां पे यदि कह दूं यूथ की जगह विंटर गेम, तो आप बोलना विंटर गेम अभी अभी हुए हैं गुलबर्ग में, जो कि आपका जम्मू कश्मीर ने सबसे ज्यादा पदक जीते हैं, नेशनल विंटर गेम। यदि मैं आपसे यहीं पे कह दूं नेशनल, ठीक है, नेशनल, ठीक है, university game, university game, youth university game, youth university game, ये कहां पे हुए? पहला एडिशन हो चुका है, और ये कहां पे हुआ था? तो उड़ीसा में हुआ था। और दूसरा एडिशन कहां पे होना है? तो अभी तय कर दिया गया है कि कर्नाटक में होगा, ठीक है। सेकेंड एडिशन होना है वो कर्नाटक में होना है, ये तय किया गया है यूनिवर्सिटी गेम। तो national youth game, university game दोनों में डिफरेंस है, लोग यही कंफ्यूजन करके उड़ीसा मार के चले आते हैं यूथ गेम को। यहां यूथ नहीं बेटा, यूनिवर्सिटी, जो आप कॉलेज में पढ़ते हैं वो कॉलेज पार्टिसिपेट किए थे इस गेम में। वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। अगला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ठीक है, अब यहां पे बताएं भारत का पूरी तरीके से 100% फुली सोलराइजेशन करने वाला, मतलब भारत का कौन सा मंदिर है जो पूरी तरीके से सोलर इलेक्ट्रिक से चलेगा? राइट आंसर दें।
पूरी तरीके से 100% सोलर इलेक्ट्रिक से चलने वाला है। राइट आंसर दे। Brahmastra Batch को आप जरूर एनरोल करें CET के लिए। अभी से जुड़े हमारे साथ, वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। राइट आंसर इसका दे। वेरी गुड। कोणार्क का सूर्य मंदिर, वेरी गुड। कोणार्क का सूर्य मंदिर, कोणार्क के सूर्य मंदिर का दूसरा नाम है ब्लैक पैगोडा, ठीक है, ब्लैक पैगोडा भी इसको कहा जाता है। कई बार इसका नाम भी पूछा जाता है तो ब्लैक पैगोडा कहा जाता है। यहां पे फरवरी माह पे एक मेला लगता है और उसका नाम है चंद्रभागा मेला। चंद्रभागा मेला यदि आपसे पूछा जाए चंद्रभागा मेला देखना है हमें तो कहां पे लगेगा? यहीं पे लगता है, बहुत ही फेमस है और पूरे उड़ीसा के लोग यहां पर चंद्रभागा मेले में पार्टिसिपेट करने जाते हैं। जगन्नाथ मंदिर ये भी उड़ीसा में पड़ता है। यहां पर ये 100% सोलर इलेक्ट्रिक नहीं है, इसको व्हाइट पैगोडा कहा जाता है। मैंने आपको रथ यात्राएं आपको बताई थी, व्हाइट पैगोडा कहा जाता है, ठीक है। ये आपको पता होना चाहिए कि व्हाइट पैगोडा और गंग राजपूत के राजाओं के द्वारा इसको बनाया गया था, ठीक है, ये भी आपको पता होना चाहिए, ठीक है, क्लियर क्लियर। अगला इंपॉर्टेंट यहां पे एक इंपॉर्टेंट है, ये तो पूरी तरीके से टेंपल है जो सोलर हो चुका है। इंडिया का फर्स्ट एयरपोर्ट, पहले इंडिया का फर्स्ट सिटी जो सोलर हो चुका है उसका नाम बताओ। सोलर इलेक्ट्रिफिकेशन हो चुका है, सोलर इलेक्ट्रिफिकेशन। आप बताओ सोलर एनर्जी से चलने वाला पहला भारत का शहर कौन सा हुआ है? कमेंट में आंसर दो। इंडिया का फर्स्ट, ठीक है, एयरपोर्ट कौन सा हुआ है जो 100% सोलर हो चुका है? मतलब 100% ये सोलर हो चुका है, ये सिटी भी 100% हो चुकी है, 100% सोलर इलेक्ट्रिसिटी यूज करने वाला हो चुका है, सौर ऊर्जा से चलने वाला अभी भारत का कौन सा एयरपोर्ट हुआ है? ठीक है, नहीं बेटा, 100% जो सोलर सिटी है उसका नाम है, अभी सिटी है उसका नाम है दीव। दीव एकमात्र ऐसा शहर है जो 100% सोलर एनर्जी से यूज कर रहा है। दूसरा यहां पे याद रखना पांडिचेरी, पुडुचेरी जो है, पुडुचेरी एयरपोर्ट है वो पूरी तरीके से Pondicherry airport 100% solar energy से चलने वाला हो चुका है, मतलब और कोई इलेक्ट्रिसिटी यूज नहीं की जाती है, ये भी याद रखना है आपको। अगला कोची बेटा हुआ है, लेकिन कोची में कुछ मात्रा में वो वाली इलेक्ट्रिसिटी भी यूज होती है, कोची भी है, इसके अलावा कोची भी है। क्लियर। अब यहां पे एक बात और याद रखनी है, भारत का, इंडिया का सबसे बड़ा, इंडिया का फर्स्ट, इंडिया का फर्स्ट, ठीक है, सोलर फ्लोटिंग पार्क कहां पे बनाया गया है? सोलर फ्लोटिंग पार्क या सोलर फ्लोटिंग पार्क कहां पे डेवलप किया गया जो तैरता हुआ सोलर पैदा करेगा? इंडिया का सबसे बड़ा है किस पे? नर्मदा नदी के एक डैम पर बनाया गया, उसका नाम है ओंकारेश्वर डैम। ओंकारेश्वर डैम दिखाई दे रहा है कि नहीं दिखाई दे रहा है? ओंकारेश्वर डैम में बनाया गया है। ओंकारेश्वर डैम में सबसे बड़ा फ्लोटिंग सोलर पार्क बनाया गया है। याद रखना कि जो सोलर इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस करेगा। ये सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जिससे जुड़े हुए आपसे पूछे जाएंगे। अगला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, राइट आंसर दें। योधावु ये एक मोबाइल ऐप है और ये किस राज्य सरकार ने शुरू किया? योधावु बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है, थोड़ा सा यूनिक क्वेश्चन है, आप लोग राइट आंसर दें। योधावु एक प्रकार का नशीली दवाओं का दुरुपयोग या ड्रग्स वगैरह जो खास करके लोग तस्करी करते हैं, आप जानकारी देंगे योधावु ऐप में कि हमारे पड़ोस में दो लोग पियक्कड़ पड़े हुए हैं तो उनको पुलिस उठा ले जाएगी और बहुत सूटेगी और आपकी जानकारी को गुप्त रखा जाएगा। इस ऐप के माध्यम से आप ये काम कर सकते हैं। केरला स्टेट है, याद रखना, केरला स्टेट। अब दूसरी बात यहां पे एक याद रखना है, केरला की कैपिटल क्या है भैया? केरला की कैपिटल आप लोग लिख लेना तिरुवनंतपुरम, ठीक है, तिरुवनंतपुरम है, ठीक है। केरला की कैपिटल क्या है? तिरुवनंतपुरम है। केरला के सीएम कौन है? मोस्ट इंपॉर्टेंट है भैया, नाम बताओ उनका, जल्दी बताओ। केरला के सीएम का क्या नाम है? ठीक है, बताइए।
ठीक है, पिनाराई, ठीक है, ठीक है, पिन्नाई विजयन, विजयन, ठीक है। दूसरा यहां के गवर्नर कौन है, जो केरला राज्य के गवर्नर कौन है, उनका भी नाम बताओ भाई साहब, मोस्ट इंपॉर्टेंट है गवर्नर का नाम, आप लोग प्लीज बताएं, गवर्नर का नाम आप लोग जरूर बताएं, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। तो आरिफ मोहम्मद साहब हैं यहां पे गवर्नर हैं। अब यहां पे कुछ बातें जान लो, आरिफ मोहम्मद, जो भी बताऊंगा सब केरला फर्स्ट होगा, इंडिया का फर्स्ट, यानी इंडिया की बात करूंगा यहां पे इंडिया का फर्स्ट होगा, सारा कुछ इंडिया का फर्स्ट होगा। इंडिया का फर्स्ट जेंडर पार्क कहां पे बनाया गया है? केरला पे बनाया गया है, प्लीज इसको नोट कर लें, जेंडर पार्क बनाया गया है। इंडिया का फर्स्ट मेडिकल पार्क बनाया गया है, यहीं पे बनाया गया है। इंडिया का फर्स्ट मेडिकल पार्क भी यहीं पे बनाया गया है, जो कि मेडिकल, ठीक है। इंडिया का फर्स्ट स्पेस पार्क भी यहीं पे बनाया गया है, स्पेस पार्क भी यहीं पे बनाया गया है, बार बार रिकॉल करा रहा हूं। इंडिया का फर्स्ट, ठीक है, इंडिया का फर्स्ट, ठीक है, लेबर म्यूजियम कहां पे बनाया गया? यहीं पे बनाया गया अभी हाल ही में, ये सारे अभी हाल ही में लेबर म्यूजियम भी यहीं पे बनाया गया है। इंडिया का फर्स्ट, ठीक है, सुपर फैब लैब बनाई गई है, यहीं पे बनाई गई है फैब लैब, जो कि क्या करेगी, मॉडल बनाने का काम करेगी फैब लैब, और ये यूएसए के सहयोग से बनाई गई है यहीं पर, ठीक है। यहां पर एक नए कैंपेन शुरू किया गया है, इंडिया की first small solar solar energy चलने वाली ट्रेन चलाई गई है, यहीं पे चलाई गई है स्मॉल सोलर ट्रेन, भारत की पहली, इंडिया की फर्स्ट स्मॉल सोलर ट्रेन यहीं पे चलाई गई है। इंडिया की फर्स्ट, ठीक है, अभी हाल ही में, ठीक है, जिसको बोलते हैं, अरे वो क्या बोलते हैं यार, सी एम्बुलेंस सर्विस शुरू की गई है, यहीं पे शुरू की गई है, सी एम्बुलेंस सर्विस शुरू की गई है, ठीक है, सी एम्बुलेंस सर्विस इंडिया की फर्स्ट, मोस्ट इंपॉर्टेंट, देखो सारी बातें, इंडिया का फर्स्ट स्टेट जहां पर याद रखना कि आदित्य नाम की जो बोट है उसको इसके काम में यूज किया गया है। आदित्य नाम की एक बोट है जो कि सोलर बोट है, याद रखना कि इंडिया की फर्स्ट सोलर बोट कहां पे, जो कोस्ट गार्ड बोट है, सोलर बोट है, उसका नाम है आदित्य, यहीं पे चलाई गई है। इंडिया का फर्स्ट, अरे यार इंडिया का first one I S, one I S one one school नाम का इनिशिएटिव शुरू किया है यहाँ के गवर्नर के द्वारा। वन स्कूल मतलब एक आईएएस एक स्कूल में जाकर के बच्चों को पढ़ाई कराएगा, ठीक है। ये स्कीम भी आरिफ मोहम्मद साहब ने शुरू की है। अगला, इंडिया का first non communicable non communicable disease में अवार्ड पाने वाला देश, राज्य कौन सा, यही है। नॉन कम्युनिकेबल डिसीज को जो कंट्रोल करने का अवार्ड पाया वो केरला ही है। इंडिया का फर्स्ट, अरे यार इंडिया का फर्स्ट यूएन जेंडर को लेकर के मीटिंग हुई थी, वो यहीं पर हुई थी, ठीक है। Thank you so much. अगला इंपॉर्टेंट, ठीक है, अगला इंपॉर्टेंट, भारत के अशांत के दूत पिता किसे कहा जाता है? राइट आंसर दें। अब भाई कितना बताओगा, हाँ ये बहुत ही इंपॉर्टेंट था बस भैया, वो ह्यूमन मिल्क बैंक बनाई गई है, इंडिया की फर्स्ट ह्यूमन मिल्क बैंक बनाई गई है, तो याद रखना ह्यूमन मिल्क बैंक यहीं पे बनाई गई है। आए यार आपको देखो कम से कम 25 क्वेश्चन तो यही हो गए जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है, और आपको एक सीक्वेंस में बार बार दोहराने से याद हो जाएंगे। 25 क्वेश्चन हो गए, पानी पीना पड़ेगा। हाँ अगला इंपॉर्टेंट, ये देखो 25-30 क्वेश्चन तो यही हो गए आपके, हो गए कि नहीं हो गए? कम से कम मुझे लग रहा है कि आपसे यदि 30 क्वेश्चन यहां पे हो रहे हैं तो 30 में कम से कम 200 क्वेश्चन उसके आसपास के घुमा के करा रहा हूं। आप किसी भी पीडीएफ को देख लेना, इस पीडीएफ को भी साझा कर दूंगा, आप इसको पढ़ लेना एक बार। अच्छा, क्वेश्चन पहुंच गया था क्या आपके पास? ठीक है, फादर ऑफ इंडिया अनरेस्ट ये किससे कहा गया? तो बाल गंगाधर तिलक को कहा गया। सिंपल सी बात है, आप लोग सब लोग पकड़ लिए थे। ठीक है, किसने कहा था ये बताओ, ये बुक किसके द्वारा लिखी गई थी? फादर ऑफ इंडिया अनरेस्ट किसके द्वारा बुक लिखी गई? इंडिया अनरेस्ट एक बुक आई थी, किसने लिखी थी? वैलेंटाइन चिरोल ने लिखी थी, वैलेंटाइन चिरोल के द्वारा लिखी गई। ठीक है, दूसरी बात, ये वैलेंटाइन चिरोल जो थे इन्होंने ये बुक लिखी थी, और बाल गंगाधर तिलक जो थे ये पता एक्सट्रीमिस्ट लीडर थे, लाल बाल पाल के नाम से जाने जाते थे। ठीक है, इनके द्वारा पता है महाराष्ट्र के रीजन में, ठीक है, याद रखना, होम रूल आंदोलन भी चलाया गया था, होम रूल मूवमेंट भी इन्होंने शुरू किया था इनके द्वारा। ठीक है, इनके द्वारा, ठीक है, बहुत सी पुस्तकें भी लिखी गई, जिसमें इनके दो न्यूज़पेपर बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है, मराठा और केसरी। मराठा और केसरी इन्होंने दो न्यूज़पेपर निकाले थे, जो कि क्रांति और आजादी। इनके द्वारा महाराष्ट्र के रीजन में गणेश महोत्सव और शिवाजी महोत्सव मनाना शुरू किया गया था। गणेश महोत्सव और शिवाजी महोत्सव मना करके राष्ट्रवाद की भावना जगा रहे थे। ठीक है, शिवाजी महोत्सव, शिवाजी महोत्सव इन्होंने ही शुरू किया था। ठीक है, होम रूल आंदोलन, मराठा और केसरी, मराठा इंग्लिश भाषा में था, केसरी इसका मराठा भाषा में था, मराठा लैंग्वेज में ये केसरी था और ये आपका मराठा जो था इंग्लिश भाषा में था। ठीक है साहब, क्लियर। हाँ, गणेश चतुर्थी जैसे पर्व को भी इन्होंने मनाने की शुरुआत की थी। कुछ बातें और भी हैं, यदि बताना चाहो तो अभी बता दूं, इनके द्वारा बहुत सी बुक लिखी गई हैं। ठीक है, तो याद रखना इंपॉर्टेंट है। अगला इंपॉर्टेंट बात यहां पर आप लोग राइट आंसर करें, फिर वही क्वेश्चन है, बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है, राइट आंसर करें। हमारे संविधान में किस आर्टिकल के तहत आर्टिकल 6 से 14, ठीक है, 6 से, सॉरी, किस आर्टिकल के तहत बच्चों को 6 से 14 साल तक के बच्चों को निःशुल्क और फ्री व्यवस्था, शिक्षा व्यवस्था की गई है मूल अधिकार में। और वो मूल अधिकार कौन सा, कौन सा आर्टिकल जोड़ा गया था? 21 ए। ठीक है, 21 जो है उसका ए पार्ट जोड़ा गया था। कब जोड़ा गया है? 86 कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट के द्वारा, ठीक है, संविधान संशोधन के द्वारा। कब? 2002 में। और इस अमेंडमेंट को हम लोग शिक्षा का अमेंडमेंट बोलते हैं, क्योंकि एक तो आर्टिकल यहां पे जोड़ा गया था 21 ए हमारे संविधान में, जिसमें फ्री एजुकेशन है। वहीं पे आर्टिकल जो, जो है आर्टिकल 51 ए पड़ता है, जिसको हम लोग फंडामेंटल ड्यूटी बोलते हैं। ये तो डीपीएसपी हो गया। यहां पर एक ग्यारहवें नंबर का, ग्यारहवें नंबर का फंडामेंटल ड्यूटी जोड़ा गया था कि माता पिता का कर्तव्य है वो अपने बच्चे को शिक्षा की व्यवस्था करे, इसी, इसी अमेंडमेंट के द्वारा। और इसी अमेंडमेंट के द्वारा हमारे डीपीएसपी में directive principle for state policy में, जो कि हमारा आर्टिकल 45 है, उसमें बदलाव किया गया था। वहां पर पहले 14 वर्ष तक के बच्चे को राज्य शिक्षा की व्यवस्था करेगा, यहां पे कह दिया गया था 0 से 6 साल तक के बच्चे को राज्य शिक्षा की व्यवस्था करेगा। तो आर्टिकल 21 से जो ये कहता है 6 से 14 साल तक की व्यवस्था के लिए, यहां पे कहा गया माता पिता का कर्तव्य है 6 से 14 साल तक के बच्चे को स्कूल भेजे, यहां से 0 से 6 साल तक के बच्चे को शिक्षा की व्यवस्था करे। इसीलिए ये एक्ट ऑफ अमेंडमेंट जो है, इस अमेंडमेंट को, कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट को हम एजुकेशन अमेंडमेंट के रूप से भी जानते हैं। अगला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन।
आप बताओ इनमें से एक हाई कोर्ट है और सारी पीठ है, एक गलत है, आप बताओ। ये जो हाई कोर्ट है, मैंने बताया हाई कोर्टों की स्थापना अठारह में सबसे पहले की गई थी तीन जगह, तो आपको पता है बीएमसी, बॉम्बे, मद्रास और कोलकाता में, ठीक है। फिर उसके बाद अठारह में इलाहाबाद में, ठीक है। इनकी अपनी अपनी पीठ होती है, जैसे अलग अलग हाई कोर्ट होते हैं। एक गलत है वो बताओ कौन सी पीठ गलत है, राइट आंसर दो, राइट आंसर दो, कौन सी पीठ इसमें से गलत है, राइट आंसर दो, कौन सी पीठ गलत है। अब भारत में जो हाई कोर्टों की संख्या हो चुकी है वो 25 हो चुकी है। नया latest high court Amravati high court हो चुका है, ठीक है। अमरावती हाई कोर्ट जो आप पढ़ेगा वो कहां पे पड़ता है, अमरावती, अमरावती हाई कोर्ट आपका आंध्र प्रदेश में पड़ता है। राइट आंसर दें कि एक पीठ इसमें गलत है, बिल्कुल भैया उड़ीसा वाली गलत है, उड़ीसा वाला जो पीठ है यहां पर नहीं है, उड़ीसा की पीठ कटक में पड़ती है, कटक में। यदि हाई कोर्ट आपको पता होगा उड़ीसा हाई कोर्ट कटक में है, राजस्थान का हाई कोर्ट जोधपुर में है, ठीक है। यदि आपसे कहा जाए तो जोधपुर में है, आप लोग हीरो मत बनो, ठीक है। और इस समय देश में इतने हाई कोर्ट हैं। अब यह बताओ कि हमारे देश में राज्य की संख्या तो 28 राज्य है, ठीक है, 28 राज्य है, 8 यूटी है, तो क्या ही ना कहीं ऐसा है कि बहुत से हाई कोर्ट हैं जहां पर दो राज्यों को मिलाकर के एक हाई कोर्ट की व्यवस्था की गई है। अब यहां पे बताओ, मैं कुछ केंद्र शासित प्रदेश, अंडमान निकोबार जो है वो किस हाई कोर्ट का पार्ट में आएगा, अंडमान और निकोबार किस हाई कोर्ट के अधिकार क्षेत्र में आएगा, कमेंट में आंसर दे। सर जीएस अच्छा हो ही रहा है, उस चक्कर में एग्जाम एक दो मार्क्स से रह जा रहा था, मैथ्स रीजनिंग का 90% सही होता है। अरे नेवर साहब, नेवर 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 नेवर, आप बैक, आप लगे रहिए, मैं आपके साथ खड़ा हूं, आप मेरे साथ जुड़े रहिए, मेरे प्लस कोर्सेज को भी फॉलो करिए जहां पे मैं आपको चीजों को पढ़ाता हूं, ठीक है। ये तो आपके क्वेश्चन है, राइट आंसर करिए, बिल्कुल सही, कोलकाता हाई कोर्ट में आता है। यदि आपसे पूछूं लक्षद्वीप किस हाई कोर्ट में आता है, लक्षद्वीप तो आप लोग जानते होंगे ना, इस तरफ पड़ता है, लक्षद्वीप किस हाई कोर्ट में आता है। भाई क्वेश्चन तो ऐसे ही आते हैं ना एग्जाम में, ठीक है। Very good very good sir, PDF मिलेगी, जरूर पीडीएफ मिलेगी, थोड़ा सा आज लिखावट में कमी हो रही है क्योंकि जल्दी जल्दी लिखना पड़ रहा है। दूसरा लक्षद्वीप के हाई कोर्ट में आता है, तो बिल्कुल सही आप लोग बता रहे हैं कोचीन हाई कोर्ट में आता है, या आप लोग बिल्कुल सही कह रहे हैं केरला हाई कोर्ट का पार्ट में आता है, ठीक है। लक्षद्वीप, लक्षद्वीप जो है वो कोलकाता हाई कोर्ट में, केरला हाई कोर्ट में आता है, और अंडमान निकोबार उस हाई कोर्ट में आता है। दमन और दीव और गोवा किस हाई कोर्ट में आता है, तो महाराष्ट्र हाई कोर्ट में आता है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट हाई कोर्ट थे। बाकी आपको नॉर्थ ईस्ट के हाई कोर्ट पता ही होनी चाहिए कि नॉर्थ ईस्ट में गुवाहाटी हाई कोर्ट है और मणि मेघा त्रिपुरा में, तीनों राज्यों में अपना अपना हाई कोर्ट है, बाकी सब गुवाहाटी हाई कोर्ट के अंतर्गत आते हैं। यदि आपसे कहा जाए कि मणि मेघा त्रिपुरा आप बोल दे रहे हैं, तो मणि, मणि मेघा त्रिपुरा जो है मणिपुर, ठीक है, और मेघा तीनों बहनें थी, अलग हुई थी एक साथ, और त्रिपुरा, मणि मेघा त्रिपुरा में 2013 में, ठीक है, ठीक है, 2013 में एक अलग अलग हाई कोर्ट बना दिए गए, यहां पर अलग हाई कोर्ट है। बाकी जितना भी है जैसे अरुणाचल प्रदेश हो गया या नागालैंड हो गया या आप कहें मिजोरम हो गया, ये सभी आपके असम हाई कोर्ट के अंतर्गत, गुवाहाटी हाई कोर्ट के अंतर्गत आते हैं। क्लियर साहब, क्लियर। अगला इंपॉर्टेंट, अगला प्यारा क्वेश्चन, राइट आंसर दें, इनमें से कौन सा डीपीएसपी है? कल ही मैंने सारे डीपीएसपी आपको आर्टिकल्स कराए थे, प्लीज आप लोग राइट आंसर दें, इनमें से कौन सा डीपीएसपी का पार्ट है, राइट आंसर दें।
राइट आंसर दें, किसी को छोड़ के जाना नहीं है, बने रहना। डीपीएसपी कौन सा है, कौन से आर्टिकल में दिया गया है? अरे हमारे भाई यूनिफॉर्म सिविल कोड जो है डीपीएसपी का पार्ट है, क्योंकि हमारे जो डीपीएसपी हैं वो किस आर्टिकल में आते हैं? आर्टिकल 36 से 51 तक आते हैं। उसके पहले आर्टिकल 12 से लेकर 35 तक हमारे फंडामेंटल राइट हैं, जिसको हम लोग मूल अधिकार बोलते हैं। हमारे जो मूल अधिकारों की संख्या है वो मूलतः छह है। कौन कौन सी ट्रिक हिंदी में लिख देता हूं तो यहां पे याद कर लेना। शस्यो, इंग्लिश में बोल दूंगा धशांशो। तो कैसे भैया आपने ऐसी ट्रिक लिख दी? समानता का अधिकार, ये समानता का अधिकार है आर्टिकल 14 से 18। स्वतंत्रता का अधिकार है, राइट टू फ्रीडम है ये आर्टिकल 1922, ठीक है, 19 से 22 लेकर। आर्टिकल यहाँ पे राइट टू अगेंस्ट एक्सप्लॉइटेशन, शोषण के विरुद्ध अधिकार 23 और 24, तीन हो गए। अब इधर मुझे कलर चेंज कर लेने दो, वरना फिर अजीब सा ही लगेगा, ठीक है। यहाँ पे धसांशो धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार आर्टिकल 25 से लेकर के 28, right to freedom of religion, ठीक है। यहाँ पे आर्टिकल 29 और 30 ये है आपका वो sorry culture and educational right या right to culture and education. फिर ये आपका कॉन्स्टिट्यूशन रमेश जी आर्टिकल 32। अब आप कहोगे आर्टिकल साहब इकतीस कहाँ गया? आर्टिकल 31 था संपत्ति का अधिकार, पहले हमारे सात मूल अधिकार थे, इसको खत्म कर दिया गया। कहां भेज दिया गया? आर्टिकल 300 ए में भेज दिया गया। कब? 44 कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट के द्वारा। कब साहब? 1978 में, ठीक है। ये कहां पर है? अब संविधान के भाग 12 में आते हैं, तो ये भी याद रखना कि भाग 12 में आते हैं। क्लियर? चलें आगे। एबोलिश कर दिया गया भाग 12 में, इसको लीगल राइट बना दिया गया संपत्ति के अधिकार को। अगला इंपॉर्टेंट यहां पे आ जाओ, बताइए हमारे जो कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली की पहली मीटिंग हुई थी, उस पहली मीटिंग के चेयरमैन पर्सन कौन थे या प्रेसिडेंट किसने की थी? राइट आंसर देना। हमारे कॉन्स्टिट्यूशन की बनने की शुरुआत 9 दिसंबर 1946 को हुई थी। फिर मीटिंगों का सिलसिला चलता है 11 दिसंबर 1946 को फिर एक मीटिंग होती है। फिर 13 दिसंबर 1946 को एक मीटिंग होती है, ठीक है। फिर उसके बाद ये प्रक्रिया चलती रहती है। 24 अगस्त के आस 29 अगस्त 1947 को एक मीटिंग होती है, वहां पे ड्राफ्टिंग कमेटी लाई जाती है। फिर यहाँ पे संविधान बन के तैयार होता है पूरा का पूरा। यदि हम बात करें तो यहाँ पे 26 नवंबर, देखो उन्नीस सौ उनचास लिख रहा हूं, 49 लिख रहा हूं, मतलब संविधान बनने में कितना दिन लगा? 2 साल 11 महीने और 18 दिन का समय लगा। 2 ईयर, ठीक है, 11 डेज, ठीक है, और 18, सॉरी 11 मंथ है, कई बार वो मिसिंग हो जाता है, 11 मंथ और 18 डे का टाइम लगा। कोई दिक्कत यहाँ पे? 18 डे का टाइम लगा। मतलब कि 9 दिसंबर को जो मीटिंग हुई है, ऐसी क्या है कि आप मुझे बता रहे हो? 9 दिसंबर को जो मीटिंग हुई थी, यहाँ पे सबसे उम्रदराज व्यक्ति थे डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा, उनको अध्यक्ष बनाया गया था, डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा को।
सच्चिदानंद सिन्हा को। और यहाँ पे अगला दो दिन बाद क्या हुआ, तो परमानेंट प्रेसिडेंट बनाया गया था फिर दो दिन बाद, और उनका नाम था डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। और ये अगला दो दिन बाद क्या हुआ था, आपने यहाँ पे भी बताया, जेएल नेहरू ने पहली बार हमारे संविधान का उद्देश्य प्रस्ताव, जिसको उद्देश्य का बोलते हैं, उसको प्रिम्बल को इंट्रोड्यूस किया था। और 29 अगस्त 1947 को हमारी ड्राफ्टिंग कमेटी बनाई गई थी, जिसमें सात मेंबर थे। ड्राफ्टिंग कमेटी के हेड कौन थे, तो आपके वो थे, उनका नाम था डॉक्टर भीमराव अंबेडकर। और हमारा संविधान बनके कब तैयार हुआ था, 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को। इसलिए 26 नवंबर को हम लोग अपना कॉन्स्टिट्यूशनल डे भी मनाते हैं, ठीक है। और इसी दिन वर्गीस कुरियन साहब का बर्थडे भी होता है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट डेट थी, उनको मैंने बता दिया। कॉन्स्टिट्यूशनल डे के रूप में भी सेलिब्रेट करते हैं। क्लियर साहब, क्लियर। अगला इंपॉर्टेंट, दो साल ग्यारह महीने अठारह दिन का समय लगा, तीन सारी की सारी बातें। Nobel prize of economy, economics का नोबेल 2020 किसे दिया गया है? साफ सिंपल सा क्वेश्चन है, एक क्वेश्चन आएगा क्योंकि अब 2020 का ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होंगे इकोनॉमी का। तो नोबेल पुरस्कार जो इकोनॉमी का पाए हैं उन शख्स का नाम बताइए। तो यह दोनों नाम है मिलग्राम और विल्सन। तो मैंने इकोनॉमी का नोबेल ऐसे बताया था कि मिलीग्राम, मिल और विल, ऐसे याद कर लो, मिल और विल को मिला है इकोनॉमी का नोबेल। इसी प्रकार आप लोग और याद करो फिजिक्स का नोबेल किसे मिला है, भाई शॉर्ट में लिख रहा हूं, फिजिक्स का नोबेल प्राइज 2020। तो यहां पे याद रखना कि फिजिक्स में तीन वर्ड होते हैं, गेज, गेंजल, पेनरोज। हमारे यहां कहते हैं ना गेज लेकर आ, गेज, गेज से फिजिक्स, गेज, गेंजल और पेनरोज को दिया गया है। ये तीनों नाम आपको याद हो गए, मैंने आपको याद कराए हुए हैं। जो लोग नए हैं तो वो लोग मुझे पहली बार सुन रहे होंगे तो उनको पता नहीं होगा, वरना 90% को सारे नाम याद हैं, ठीक है। फिजिक्स को तीनों को मिला है, तीन का मिला, इन दोनों को मिला है, कॉमन है, ठीक है। यहाँ पे केमिस्ट्री का नोबेल क्यों किस लिए मिला है, इन्होंने फिजिक्स में क्या किया है, तो यहाँ पे ब्लैक होल की डिस्कवरी की है। इन्होंने केमिस्ट्री में क्या किया है, तो यहाँ पे जीनोम एडिटिंग किया है। और इनको किससे मिला है, एनुअल और जेनिफर। आपने देखा होगा केमिस्ट्री में क्रियाएं होती हैं, एनुअल और जेनिफर को दिया गया है, जेनिफर को दिया गया, आपको मैंने बताया हुआ था, याद कराया हुआ है, ठीक है। तीसरा यहां पे आएंगे, मेडिसिन का नोबेल किससे मिला हुआ है, दवा बनाने के लिए। अरे दवा किस चीज की बनाई है, पहली बात तो ये बताओ। तो इन्होंने हेपेटाइटिस सी की दवा बनाई है, हेपेटाइटिस सी की दवा बनाई है, टाइटिस सी की दवा बनाई है, ठीक है। और इनको किसने दवा बनाई है, तो मैंने कहा था कि भाई चावल को लेना है और कुकर में डालना है। तो आपने कहा कि एक शख्स का नाम है राइस और एक होंगटन नामक कुकर में डालना है, होंगटन, ठीक है, होंगटन, और यहाँ पे एल्टर कर देना है। और एल्टर कर दोगे, तीन शख्स हैं उनके नाम के पीछे लगा राइस, होंगटन और एल्टर, इन तीनों को मिला है। इसी प्रकार आपको याद रखना है कि यहाँ पे लिटरेचर का नोबेल किससे मिला है, तो आपको लिटरेचर का नोबेल मैंने बताया था लुइस ग्लक को मिला है, लुइस ग्लक को मिला है, तो ये भी आपको याद रखना है, ग्लक को मिला है, ठीक है। अगला इंपॉर्टेंट आपको याद रखना है जो लुइस ग्लक का नाम बता ही दिया था, नोबेल पीस प्राइज किससे मिला है, शांति का नोबेल किससे मिला है, तो आप लोग बोलना शांति का मतलब जब भरपेट भोजन होगा तभी शांति होगी, पेट में भोजन होगा तभी शांति होती है। तो वर्ल्ड फूड प्रोग्राम को दिया गया है, जिसके बारे में मैंने आपको पढ़ाया हुआ है। रोम स्थित है, जो कि F A O food and agriculture organisation के द्वारा चलाया गया है। एक और नोबेल तो इकोनॉमी के ऊपर लिखा हुआ है, इसलिए कंफ्यूज हो रहा था। क्लियर।
हाँ, चावल को डाल करके हांगटन नामक कुकर में अल्टर कर देना है, हेपेटाइटिस सी की दवा बन जाएगी। केमिस्ट्री का नोबेल एमुअल और जेनिफर को मिला है, फिजिक्स का नोबेल गेज गेंजल और पेनरोज को मिला है। ठीक है, अगला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, राइट आंसर दीजिएगा, बस सिंपल सा क्वेश्चन। कौन से सुल्तान को कहा गया था कि उसके जाते ही हमें उससे मुक्ति मिल गई और उसे हमसे मुक्ति मिल गई? राइट आंसर देना आप लोग प्लीज, सभी लोग राइट आंसर दें, जल्दी दो। कहा गया था कि दुनिया का सबसे पापी और पिपासु से संसार में जनता को मुक्ति मिल गई, बदायूं ने भी कहा ये बात। और उसका नाम क्या था? सबसे इंटेलिजेंट आदमी था दिल्ली सल्तनत का, लेकिन सबसे पागल कहा गया। आप समझिए मोहम्मद बिन तुगलक। मोहम्मद बिन तुगलक की कुछ ऐसी नीतियां थी जैसे कि दो आब में कर वृद्धि, उसने टैक्स बढ़ा दिया था, ठीक है, ठीक है, दो रा, ठीक है, दो आब में, दूसरा यहां पर इसकी ट्रिक है जो इसके क्रम से है, दो आब में कर वृद्धि, दो रा साखावा, साखावा, ठीक है, इसकी ट्रिक है। दो आब में कर वृद्धि इसने कर दी, टैक्स बढ़ाया तो इसका फेलियर हो गया, टैक्स जब बढ़ाया तो अकाल पड़ गया। इसने फिर क्या किया, रा मतलब यहाँ पे राजधानी कैपिटल चेंज की, दिल्ली से राजधानी चेंज की इसने, कैपिटल चेंज करना इसके जीवन की एक बहुत बड़ी भूल थी। दिल्ली से दौलताबाद और फिर दौलताबाद से दिल्ली आने लगा। फिर उसने इसके बाद क्या किया, ठीक है, इसने सांकेतिक सिक्के चलाए, ठीक है, सांकेतिक सिक्के मतलब टोकन करेंसी चला दी। जब टोकन करेंसी चलाई तो दो आप मतलब यहाँ पे दो रा मतलब दो आप में कर वृद्धि, राजधानी परिवर्तन, सांकेतिक मुद्रा चलाना, और ये इसी को टोकन करेंसी बोलते हैं। लोगों ने जब टोकन करेंसी इसकी देखी तो सभी लोग अपने घर में करेंसी छापने लगे, तो समस्या यहां पर उत्पन्न हो गई। फिर इसने खुरासन का अभियान, इसने खुरासन के अभियान के लिए, जो खुरासन का अभियान है, खुरासन और कराचिल का अभियान, ठीक है, दुरा शाखा, ठीक है, शाखा का, ठीक है, खुरासन अभियान के लिए इसने सेना भर्ती की थी, उस सेना से भी इसको फेलियर हुआ। तो कुल मिला के जो दिल्ली का महान सुल्तान था उसको फेलियर ही फेलियर हाथ लगा, और इसके फेलियर इसकी पता इंटेलिजेंस के पीछे इसको दबा ले गया। तो ये इसके साथ निगेटिविटी हुई सारी चीजें। तो याद रखना इसने पता है एक विभाग बनाया था, दीवान ए अमीर को ही ये पूछा जाता है, क्योंकि ये एक ऐसा शख्स है जिसने पता है दीवान ए अमीर को ही नाम का विभाग बनाया था। कोही मतलब होता है किसानों के कल्याण के लिए इसने डिपार्टमेंट बनाया था, ये आपको याद रखना है। दीवान ए अमीर कोही डिपार्टमेंट इसी के द्वारा बनाया गया है, ठीक है, अमीर कोही। हाँ, एजुकेटेड था, और एजुकेटेड होने के साथ जो इसके प्लान थे दोरा शाखा का मैं ट्रिक है जिस ट्रिक से मैंने प्लान याद किए हैं, जैसे आपको कई बार कहीं लिखना होगा तो आप याद रखना। इसी ने टैक्स रिफॉर्म किया, दो आप में कर वृद्धि की, कैपिटल चेंज किया, टोकन करेंसी, खुरासान अभियान के लिए सेना भर्ती कर ली और पहले से रुपया देना पड़ा। अगला इंपॉर्टेंट कुछ महत्वपूर्ण आर्टिकल्स हैं जो आप बताइए कि इसमें से कौन सा आर्टिकल है जो राष्ट्रपति को हटाने के लिए जाना जाता है और इंपीचमेंट प्रोसेस उससे होता है। कमेंट में आंसर दें प्लीज आप सब लोग। अरे क्या हो गया, जल्दी आंसर दें, ठीक है। इनमें से कौन सा आर्टिकल है जो कि जाना जाता है, राइट आंसर दें आप लोग। अरे राइट आंसर दें। हाँ, इंप्लीमेंटेशन किया लेकिन उसका सफलता नहीं मिली, ठीक है। आप लोग राइट आंसर दें कि इंपीचमेंट प्रोसेस जो है, जिसको हम लोग महाभियोग बोलते हैं राष्ट्रपति का, किस आर्टिकल में उल्लिखित है, तो आर्टिकल 61 में उल्लिखित है, ठीक है। अब जो हमारा राष्ट्रपति है, कुछ लोग यहां पर देखो प्रेसिडेंट, ठीक है, प्रेसिडेंट जो है हमारे संविधान के भाग पांच में आता है। संविधान के भाग पांच में कौन से आर्टिकल से, बावन से एक सौ इक्यावन के बीच, सॉरी बावन से लेकर के आपका 63 तक आता, 62 तक आता है प्रेसिडेंट के बारे में, ठीक है। यदि हम भाग पांच को पूरा लिख रहा था, बावन से एक सौ इक्यावन पूरा का पूरा यहां पर है।
यदि हम बात करें कि आर्टिकल जो 52 है वो क्या कहता है, तो हमारे संविधान का आर्टिकल 52 कहता है there shall be a president of India, Bharat का एक राष्ट्रपति होगा। तो यहाँ पे आर्टिकल 52 क्या कहता है कि भारत का एक राष्ट्रपति होगा। यदि आपसे पूछा जाता है कि हमारे राष्ट्रपति के बारे में कौन सा आर्टिकल है, तो एक राष्ट्रपति होगा कहा गया है, 52 में कहा गया है। आर्टिकल 53 में क्या कहा गया है, जो हमारे देश का राष्ट्रपति होगा वो क्या होगा, हमारी एग्जीक्यूटिव का हेड होगा। यदि आपसे पूछा जाए कि हमारी कार्यपालिका का हेड कौन होता है, तो आप बोलना राष्ट्रपति ही होता है। और दूसरी बात इसी में कही गई कि तीनों सेनाओं का प्रमुख कौन होता है, तो आर्टिकल 53 कहता है तीनों सेनाओं का प्रमुख कौन होगा, राष्ट्रपति होगा। क्लियर, नोटेड, इंपॉर्टेंट है ये सारी बातें, ठीक है। तो यहाँ पे याद रखना educated head, executive head, executive head भी होगा और दूसरा ये तीनों सेनाओं का कमांडर इन चीफ भी होगा, तो ये कमांडर भी होगा। आर्टिकल 54 क्या कहता है, हमारे संविधान का आर्टिकल 54 कहता है कि राष्ट्रपति का इलेक्शन कैसे होगा, इलेक्शन ऑफ प्रेसिडेंट। तो राष्ट्रपति के इलेक्शन में कौन कौन पार्टिसिपेट करेगा, इस बात को भी बताया गया है कि राष्ट्रपति के इलेक्शन में सारे, ठीक है, इलेक्शन जो है इलेक्शन को बताया गया है, तो सारे एमएलए जो राज्यों के एमएलए हैं, ऑल स्टेट एमएलए और ऑल एमपी पार्टिसिपेट करते हैं, इलेक्टेड एमपी, सारे जो चुने गए लोग हैं जनता के द्वारा वो पार्टिसिपेट करते हैं। इसमें ये क्वेश्चन बनता है। आर्टिकल जो 55 है वो क्या कहता है, इलेक्शन प्रोसेस कैसे होगा, राष्ट्रपति का चुनाव है, कोई मजाक थोड़े ना है, तो इलेक्शन प्रोसेस कैसे होगा, सेपरेट इलेक्टोरल सिस्टम पे होगा। आर्टिकल 56 क्या कहता है, आर्टिकल 56 कहता है कि राष्ट्रपति का टेन्योर क्या होगा, तो यहां पर या तो 5 होगा या तो 6 होगा। तो यहां पे टेन्योर की बात है कि राष्ट्रपति 5 साल का टेन्योर होगा, लेकिन जब तक नए राष्ट्रपति नहीं आ जाते राष्ट्रपति इस पद पे बने रहेंगे। आर्टिकल 57 क्या कहता है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इसको भी आप लोग नोट कर लें। आर्टिकल 57 कहता है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है कि एलिजिबिलिटी ऑफ री इलेक्शन, यदि दोबारा से किसी राष्ट्रपति को चुनाव लड़ना हो तो क्या योग्यताएं होनी चाहिए उस बारे में बताता है, एलिजिबिलिटी ऑफ री इलेक्शन। ये क्वेश्चन आया था री इलेक्शन के बारे में, कौन सा आर्टिकल कहता है री इलेक्शन। आर्टिकल 58 क्या कहता है, तो आर्टिकल 58 कहता है राष्ट्रपति की क्वालिफिकेशन क्या होना चाहिए कि वो भारत का नागरिक हो, 35 साल की उम्र पूरी कर चुका हो, राज्य लोकसभा का सदस्य बनने की योग्यता रखता हो, इसके अलावा ये वो ऑफिस ऑफ प्रॉफिट में ना हो, ठीक है। तो आर्टिकल 58 क्या कहता है, क्वालिफिकेशन की बात करता है, क्लियर, क्वालिफिकेशन की बात करता है। और आर्टिकल जो 59 है वो क्या कहता है, इसके ऑफिस की बात करता है। आर्टिकल 60 क्या करता है, ऑफिस मतलब कि ऑफिस ऑफ जो है उसके बारे में बात करता है, क्वालिफिकेशन, ठीक है, क्वालिफिकेशन। आर्टिकल 59 जो कहता है condition of president office, presidential जो ऑफिस है उसके बारे में बात करता है, ठीक है। यहीं पर पेमान और भत्ते वगैरह सारे कुछ दिए गए हैं, कितना इसको वेतन मिलेगा, ठीक है। आर्टिकल 60 क्या कहता है, हमारे राष्ट्रपति का आर्टिकल 60 ओ लगा है तो स, ओ, मतलब 60 है, यहां पर ओथ की बात करता है कि राष्ट्रपति की शपथ आर्टिकल 60 में। आर्टिकल 61 में हटाने की प्रक्रिया है, आर्टिकल 62 में यदि राष्ट्रपति की वैकेंसी वैकेंट रहती है उसकी प्रक्रिया है, और आर्टिकल 63 जो है हमारा क्या है, यहां पर वीपी के बारे में है, वीपी के बारे में। 60 के बाद जो आपका 61 है ये इंपीचमेंट है जो हटाने की प्रक्रिया है, और 62 यदि री वैकेंसी, यदि कोई वैकेंसी खाली रह जाती है, मान लो किसी का निधन हो जाता है, राष्ट्रपति नहीं रहते, तो कौन इस पद को संभालेगा, उस बारे में उपबंध दिया गया है। क्लियर, नोटेड सारे के सारे आर्टिकल, सारे के सारे आर्टिकल क्लियर हुए। यहां पर री जो वैकेंसी के संबंध में यदि वैकेंसी खाली हो जाती है, राष्ट्रपति का निधन हो जाता है, तो कौन राष्ट्रपति के रूप में काम करेगा। क्लियर, अगला इंपॉर्टेंट, ठीक है, ओथ 60 में बेटा, ओथ।
पुलित्जर प्राइज किससे संबंधित है आप लोग बताइए, पुलित्जर प्राइज किस एरिया से संबंधित है, ये किसके द्वारा दिया जाता है? बहुत ही फेमस प्राइज है, 1917 में इस प्राइज को स्थापित किया गया था यूएसए की, ठीक है, यूएसए की आपको याद रखना है कोलंबिया यूनिवर्सिटी इस प्राइज को डिक्लेयर करती है और किस एरिया में दिया जाता है, ठीक है, तो यहाँ पे यह भी याद रखना है कि ये प्रेस की, ठीक है, प्रेस या मीडिया के एरिया में जो लोग काम करते हैं, न्यूज़पेपर मैगजीन में जो लोग अच्छा काम करते हैं उनको ये प्राइज दिया जाता है, ठीक है। और इस बार जो है याद रखना कि जो ये याद रखना कि जर्नलिज्म के लिए का ये अवार्ड है, जर्नलिज्म जो है, ठीक है, फोटोग्राफी, जर्नलिज्म, ये सारा चीजें इसमें आती हैं, इन जर्नलिज्म, जर्नलिज्म के लिए अवार्ड दिया जाता है। क्लियर साहब? अगला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, अच्छे क्वेश्चन है सारे के सारे। इनमें से कौन सा करेक्ट नहीं है, तो आप लोग राइट आंसर देना, इनमें से कौन सा एक गलत है, ठीक है। तो आपको बता दें हमारी जो इमरजेंसी है, ठीक है, इमरजेंसी हमारे संविधान में इस व्यवस्था को जर्मनी से लिया गया है, ठीक है। कई बार यही क्वेश्चन आता है, हमारे संविधान में इमरजेंसी का प्रावधान कहाँ से लिया गया है? जर्मनी से लिया गया है। हमारे संविधान के भाग 18, जिसको हम लोग पार्ट 18 बोलते हैं, ठीक है, भाग 18 में, ठीक है, 18 में इस व्यवस्था को रखा गया है, आर्टिकल 352 से लेकर के 360 तक, ठीक है। और हमारे देश में तीन थ्री टाइप से इमरजेंसी लगाई जाती है, तीन प्रकार से इमरजेंसी लगाई जाती है। कौन कौन सी? तो आर्टिकल 352 के तहत, जो बिल्कुल सही है, नेशनल इमरजेंसी। आर्टिकल 356 के तहत, जिसको हम लोग बोलते हैं प्रेसिडेंशियल रूल, जब कहीं पर राज्य में कॉन्स्टिट्यूशन फेलियर हो जाता है, एक इनकरेक्ट है और ये इनकरेक्ट है कौन? तीन सौ अंठावन। यदि हम बात करें कि हमारे यहाँ तीन सौ बावन और तीन सौ बावन के बाद 356 और फिर उसके बाद चार चार का गैप है, तो 360 में है वित्तीय आपातकाल, जो आज तक हमारे देश में लगा नहीं है। फाइनेंशियल इमरजेंसी जो है वो 360 में है, ना कि तीन सौ बावन में है। चार चार का गैप है और ये बिल्कुल सही है। जो कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट, जो अमेंडमेंट है ये हमारे संविधान के पार्ट 20 में आता है। एकमात्र आर्टिकल ऐसा है जो कि सिर्फ एक भाग में उल्लिखित है, वो यही है हमारे संविधान का संशोधन, और ये दक्षिण अफ्रीका से इस मॉडल को लिया गया है। क्लियर? अगला इंपॉर्टेंट, बहुत आगे अंदर नहीं जाऊंगा ना तो ज्यादा हो जाएगा। इंदिरा गांधी शांति पुरस्कार 2019, अब आप लोग बोलेंगे 2019, लेकिन बेटा ये 2019-2020 में दिया गया है और इंपॉर्टेंट होता है, ये बार बार क्वेश्चन आता है। तो इंदिरा गांधी जो शांति पुरस्कार है वो किसे दिया गया? राइट आंसर दें आप लोग। इंदिरा गांधी शांति पुरस्कार किसके किसे दिया गया है इस बार का? तो इंदिरा गांधी फाउंडेशन के द्वारा इस पुरस्कार को दिया जाता है, एक ट्रस्ट है उसके द्वारा डेविड एटनबरो को दिया जाता है, जो बीबीसी से जुड़े हुए हैं, बीबीसी के ब्रॉडकास्टर हैं और इनको इस अवार्ड से दिया गया है। इससे पहले इसरो और हमारे मदर सॉरी मनमोहन सिंह ये भी इस पुरस्कार को पाए हुए हैं। ये बहुत ही पुरस्कार प्यारा है, जो कि आर्म एंड डिसआर्मामेंट्स अवार्ड भी माना जाता है, जो कि डिसआर्मामेंट पूरी दुनिया को करने में मदद करता है। अभी हाल ही में ऑर्गेनिक फूड जो है उनको सर्टिफिकेट दिया गया है और वो फूड है कीवी फूड, और उसको ऑर्गेनिक फूड का सर्टिफिकेट दिया गया है। कहाँ की कीवी फूड है? जो कीवी का उत्पादन होता है अरुणाचल प्रदेश में होता है, याद रखना। और यहाँ पे याद रखना एक मोपला पेंटिंग भी है, वो भी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। एक पेपर पेंटिंग है जिसका नाम मोपला है या मोवला पेंटिंग है। इसी प्रकार आप बताइए गंगा नदी का जो ओरिजिन का सोर्स है, आप बताइए किस नदी के नाम पर, आपको याद रखना है गंगा जब उत्तराखंड से निकलती है तो ये गंगा नहीं है रेड कलर से, अभी आपको मैं बता रहा हूं। तो यहां पर एक नदी जो निकलती है इसका नाम है क्या, ठीक है, इसका नाम जो निकली थी इसका नाम है, यहां से निकली थी, इसका नाम है केदार बद्रीनाथ धाम, बद्रीनाथ से निकली थी, और इसका नाम है अलकनंदा। अलकनंदा इस नदी को बोलते हैं। यहां तक ये बहती है अलकनंदा के नाम से। अलकनंदा नदी मेजर नदी है और इससे महत्वपूर्ण नदियां मिलती रहती हैं। उसमें सबसे पहले मिलने वाली नदी का नाम यहाँ पे नोट कर लेते हैं, इसका नाम है धौली गंगा, जिस पे अभी बाढ़ आई थी, आपने ग्लेशियर पिघला था। इसका नाम है धौली गंगा, जहां पर मिलती है तो यहाँ पे बनता है विष्णु प्रयाग, ठीक है, विष्णु प्रयाग। यहाँ पे कौन सा प्रयाग बनता है? विष्णु प्रयाग। जब दो नदियां मिलती हैं तो प्रयाग बनता है, ठीक है, अभी इंपॉर्टेंट भी है, ठीक है। यहां से एक नदी आकर के मिलती है, उसका नाम पिंडार रिवर। पिंडार रिवर जब आके मिलती है तो यहाँ पे कानों में पिंडार पहनते हैं, तो यहाँ पे बनता है कर्णप्रयाग। कर्णप्रयाग यदि आपसे पूछा जाए कर्णप्रयाग किस नदी के संगम पे है, तो अलकनंदा और पिंडार नदी के संगम पे है। यहाँ पे एक धाम पड़ता है, उसका नाम है केदारनाथ धाम, और केदारनाथ से निकली हुई मंदाकिनी तेजी से आकर के इससे टकराती है और यहाँ पे बनता है रुद्रप्रयाग, ठीक है, रुद्रप्रयाग। यदि आपसे पूछा जाए कि मंदाकिनी रिवर जो है वो केदारनाथ से निकली है और यहाँ पे रुद्रप्रयाग का निर्माण करती है, रुद्रप्रयाग, ठीक है। और रुद्रप्रयाग के यदि आप आगे आएंगे, ठीक है, रुद्रप्रयाग, तो यहां से एक नदी निकली है, उसका नाम बहुत ही इंपॉर्टेंट है, गंगोत्री ग्लेशियर से, और यहां से भागीरथी, और भागीरथी जब यहां पे आकर मिलती है तो यहां पे बन जाता है, ठीक है, देवप्रयाग। तो इसीलिए वहां के बाद भागीरथी रिवर के बाद यहाँ पे याद रखना, भागीरथी रिवर पे टिहरी डैम है, और भागीरथी नदी के बाद इसका नाम कहलाता है गंगा। गंगा भारत के पांच राज्यों से होते हुए बहती है, ठीक है, फाइव स्टेट में बहती है, जो कि आपको पता है उत्तराखंड तो हो ही चुका है, ठीक है, यूपी, ठीक है, फिर उसके बाद बिहार, फिर उसके बाद आपको याद रखना है बिहार के अलावा यहाँ पर झारखंड और वेस्ट बंगाल। वेस्ट बंगाल के बाद एक रेखा इसकी हुगली कहलाती है जो इसकी सहायक नदी है फरक्का डैम के पास, और एक इसका नाम बदल जाता है पद्मा के नाम से, ये वेस्ट बांग्लादेश में पद्मा के नाम से जानी जाती है। तो ये आपको बांग्लादेश का इसका लोकेशन है। तो ये पच्चीस सौ पच्चीस किलोमीटर की टोटल जर्नी पूरी करती है फाइव स्टेट में, ठीक है, फाइव स्टेट पच्चीस सौ पच्चीस किलोमीटर की जर्नी पूरी करती है। तो thank you so much all of you कि आप लोगों ने मुझे इतना साथ दिया, और आज के लिए इतना ही। और ये आपको एलुवियन सॉइल है जो कि भारत में सबसे ज़्यादा पाई जाती है कोस्टल प्लेन में और रिवर बेसिन में, ठीक है, जिसको हम लोग दोमट मिट्टी बोलते हैं, जो बहुत ही ज़्यादा उपजाऊ होती है। तो आज के सारे क्वेश्चन खत्म हो रहे हैं, तो आप लोग इस पीडीएफ को मैं आपको साझा कर दूंगा, आप जरूर ले लें। Thank you so much all of you. आप मुझे नौ बजे भी फॉलो कर सकते हैं, मेरी एक स्पेशल क्लास है उसमें, ठीक है, और उस स्पेशल क्लास को आप लोग ज्वाइन जरूर करें, भूले नहीं, ठीक है। यहाँ पे आप लोग ध्यान रखें। Thank you so much all of you. आप में से जो भी unacademy ज्वाइन करने वाला है तो भूले नहीं, रेफरल कोड मेरा जीत टेन और जीत लाइव, तो आप जीत लाइव को यूज करना ना भूलें। ये मेरा रेफरल कोड है, unacademy में सब्सक्राइब कर लें, जीत लाइव या ऑब्लिक जीत टेन, आप इसको भी अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। जीते लाइव, यूपीएससी, SSC और खास करके CHSL के जो भी एस्पायरेंट्स हैं सबको thank you so much all of you. आप लोग वीडियो को शेयर और लाइक जरूर करें, ठीक है। मिलते रहें इसी प्रकार से, पढ़ते रहें, बढ़ते रहें। मेरा जो हमेशा स्टेटमेंट है, और पॉजिटिव रहें और जीवन में बहुत अच्छा करेंगे आप लोग। और इसी तरीके से बहुत से टॉपिक हमने पढ़े हैं, ये इसमें कम से कम मैंने दो सौ से ज़्यादा क्वेश्चंस आपको कराए हैं उन्हीं टॉपिक के इर्द गिर्द, तो आपने इस बात को समझ लिया होगा। तो चलिए मिलते हैं कल इसी समय पर ठीक बारह बजे। अपना ख्याल रखें, खुश रहें, पढ़ते रहें, बढ़ते रहें।